पूरे साल की पढ़ाई बस एक वीडियो में आज इस वीडियो में लेकर आया हूं। देखिए, अगर आप लोग इस वीडियो को क्लिक कर चुके हैं तो पूरी तरीके से देखिएगा, बस एक घंटे की वीडियो है आप लोगों के लिए और 700 क्वेश्चन से भी अधिक क्वेश्चन यहां पर लेकर आया हूं और यहां पर 100 प्रतिशत आप लोगों की तैयारी हो जाएगी। बिल्कुल मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं, क्योंकि बुक और ग्रामर दोनों यहां पर मैं लेकर आया हूं। पूरी तरीके से बस वीडियो को देख लीजिएगा, क्योंकि हंड्रेड में हंड्रेड प्रतिशत आप लोगों की तैयारी हो जाएगी। अगर आपको तैयारी नहीं होगी तो मैं आज इसे यूट्यूब पर वीडियो बनाना ही छोड़ दूंगा। पूरी तरीके से बस वीडियो को देख लेने हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए आज की इस वीडियो को।
आंसर हमारा परिश्रमी हो जाएगा, राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। ठीक है, अगर आप इसको देख चुके हैं तो रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि रिवीजन करना बहुत अति आवश्यक है, खासकर एग्जाम टाइम में। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर हमारा दो है, क्या बोल रहा है, कह रहा है कि आस्तिक कान विपरीतार्थक शब्द है, तो आस्तिक का विपरीतार्थक शब्द क्या होता है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, नास्तिक यानी बी नंबर हो जाएगा। चलिए अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन क्या बोल रहा है, कह रहा है कि कायर का विलोम शब्द है, तो कायर का विलोम शब्द क्या होता है, ये 2019 में पूछा गया है आप लोगों को, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, देखिए फटाफट से जवाब दीजिए, तो ए नंबर यानी कायर का विलोम शब्द बाहर बहादुर हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, चार नंबर कह रहा है कि खरा का विलोम शब्द क्या है, तो खरा का विलोम शब्द क्या होता है, आपको मैं ऑप्शन दिखा दे रहा हूं ताकि आप लोग अच्छी तरीके से इसका जवाब दे पाएंगे। तो यहां पर देखिए खरा का राइट आंसर यानी खोटा हो जाएगा, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन नंबर पांच पूछा जा रहा है, कह रहा है कि उददंड का विलोम शब्द है, तो उददंड का विलोम शब्द क्या होता है, तो पांच नंबर का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ए नंबर यानी विनम्र हो जाएगा। ठीक है, अगर आप लोगों को जो है घर बैठे अच्छी तरीके से तैयारी करनी है तो आप लोगों को गूगल देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा छह नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि साकार का विलोम शब्द है, तो साकार का विलोम शब्द क्या होता है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर निराकार, राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, सात नंबर कह रहा है कि ज्ञात का विलोम शब्द है, तो ज्ञात का विलोम शब्द क्या है, देखिए काफी इंपॉर्टेंट सारा क्वेश्चन जो मैं इंपॉर्टेंट लेकर आया हूं, जितना भी स्टार पॉइंट वाला क्वेश्चन मैं सारा लेकर के आया हूं, आप लोग इसी तरीके से जो पूरी तरीके से वीडियो को देखना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि इसी तरह का वीडियो हम बराबर जो लेकर आ रहे हैं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। अब यहाँ पर देखिए सात नंबर हमारा क्या हो जाएगा, ज्ञात का अज्ञात राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कह रहा है कि निंदा का विलोम शब्द है, तो निंदा का विलोम शब्द ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा गया प्रश्न है, तो निंदा का राइट आंसर यानी स्तुति हो जाता है, राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, इसका निंदा का हम लोग का स्तुति और जो अगर प्रशंसा भी अगर रहेगा कहीं पर तो प्रशंसा भी हो सकता है। ठीक है, चलिए अब यहां पर देखिए क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, कह रहा है कि धरती का विलोम शब्द है, तो धरती का विलोम शब्द क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, नौ नंबर का ए नंबर, धरती का जो हो जाएगा यानी आकाश हो जाएगा। ठीक है, धरती का क्या हो जाएगा, आकाश। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे क्वेश्चन नंबर क्या बोल रहा है, यहाँ पर देखिए दस नंबर कह रहा है कि वैध का विलोम शब्द, ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट है, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, और ये अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो अच्छी तरीके से देख लेना, और रिवीजन अगर कर रहे हैं तो आप बढ़िया से रिवीजन एक बार कर लो। ठीक है, अब यहाँ दस नंबर हमारा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो वैध का अवैध राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे अब हम लोग आ चुके पर्यायवाची में, क्योंकि सारे प्रश्नों को हम लोग बारी बारी से कवर करेंगे जो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि पर्यायवाची में तीन नंबर का पूछा जाता है, उसके बाद आप लोग का जो विलोम शब्द है वो तीन नंबर का पूछा जाता है। ठीक है, तो आप लोग को पढ़ना जरूरी है सारा प्रश्नों को।
अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमारा क्या है, कह रहा है कि सुगंध का पर्यायवाची है, तो सुगंध का पर्यायवाची क्या होता है, तो इसका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ग्यारह नंबर का, तो डी नंबर उपयुक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। सुगंध सुगंध का उपयुक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, बारह नंबर कह रहा है कि राजा का पर्यायवाची है, तो राजा का पर्यायवाची क्या क्या होगा आप लोग देख लीजिए अच्छी तरीके से। बारह नंबर का ये सारा मैं दिखा दे रहा हूं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बारह नंबर का, तो डी नंबर क्या हो जाएगा, यानी नरेंद्र हो जाएगा, राजा का नरेंद्र, नरपति और उसके बाद ये भूप, तो इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है, मेरे ख्याल से इनमें सभी होगा। तो राइट आंसर यहाँ पर। चले अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, चौदह नंबर क्या बता रहा है कि बादल का पर्यायवाची है, तो बादल का पर्यायवाची शब्द क्या होता है, तो इसका राइट आंसर क्या डी नंबर हो जाएगा, उपयुक्त सभी हो जाएगा, मेघ जलद उसका जलधर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग को बार बार मैं बोल रहा हूं क्योंकि ये सारे प्रश्न जो आपको पूछे जाने वाले हैं। अब यहाँ पर देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि निशा का पर्यायवाची क्या होगा, तो निशा का पर्यायवाची इसका राइट आंसर डी नंबर यानी इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बता रहा है कि गृह का पर्यायवाची है, तो गृह का पर्यायवाची क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हमारा पंद्रह नंबर का डी नंबर यानी उपयुक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सोलह नंबर कह रहा है कि ऐश्वर्या का पर्यायवाची है, तो ऐश्वर्या का पर्यायवाची क्या होगा, सोलह नंबर का हमारा राइट आंसर डी नंबर यानी विभूति वैभव और संपन्नता राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो आप लोग अगर घर बैठे तैयारी करना चाह रहे हैं तो गूगल में जाकर के लिखना है आप लोगों को B B P H E L P dot C O M, वहाँ पर आप लोगों को जो है model paper, question paper, question bank, उसका चैप्टर वाइज सारा सब्जेक्ट का जो है आप लोग को मिल जाएगा। जाकर के गूगल पे सर्च करो, जाकर के B B P help dot com, वहाँ पर आपको बारी बारी से सारा चीज़ मिल जाएगा, जाकर के देख लो, ठीक है। तो इसका आकाश का पर्यायवाची जो होता है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर इनमें से सभी हो जाएगा। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बता रहा है, अठारह नंबर कह रहा है कि इनमें से कौन सा शब्द हनुमान का वाचक है, तो इनमें से कौन सा शब्द है जो हनुमान का वाचक है, हनुमान का वाचक है, तो इसका राइट आंसर हमारा यहाँ पर अठारह नंबर का क्या हो जाएगा, तो अठारह नंबर डी नंबर यानी ये सभी हो जाएगा, यानी हनुमान वाचक किसको कहा जाता है, यानी पर्यायवाची, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की उन्नीस नंबर का क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है कि कौन सा शब्द बाकी तीन से अलग है, तो यहाँ पर देखिए कौन सा ऐसा शब्द है जो बाकी तीनों से अलग है, तो यहाँ पर 19 नंबर का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर, यानी भानुफल जो है ये सभी से अलग है, बिल्कुल राइट आंसर सी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे नंबर क्वेश्चन नंबर क्या बोल रहा है कि जो शब्द पत्नी का पर्यायवाच पर्याय हो उसे अंकित कीजिए, तो पत्नी का पर्यायवाची कौन कौन यहाँ पर होगा, तो इसका राइट आंसर हमारा 20 नंबर का क्या हो जाएगा, तो 20 नंबर का राइट आंसर बी नंबर यानी दोहित्र जो है ये क्या है, बोला जा रहा है इक्कीस नंबर कह रहा है कि शिव का पर्यायवाची है। <coughs> अब यहां पर देखें क्वेश्चन नंबर बीस हमारा क्या बोल रहा है जो शब्द पत्नी का पर्याय ना हो, यानी पर्यायवाची जो शब्द पत्नी का ना हो तो उसको हम लोग क्या यहाँ पर अंकित करने नहीं देखने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पर यानी दोहित्र, जो दोहित्र यानी नाती पोती पोत्रा होता है, ठीक है। तो इसका बी नंबर राइट आंसर हमारा हो जाता है। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे क्वेश्चन हमारा क्या है, इक्कीस नंबर क्या हो जा रहा है, कि शिव का पर्यायवाची है। तो शिव का पर्यायवाची क्या होता है, तो यहाँ पर इक्कीस नंबर का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर रुद्र हो जाएगा, ठीक है। शिव का पर्यायवाची क्या रुद्र। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है। अब देखेंगे समास हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कह रहा है कि आ जन्म कौन सा समास है, तो आ जन्म जो है यहाँ पर कौन सा समास होगा, तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर बाईस नंबर का क्या हो जाएगा, यानी ए नंबर अभी अभी भाव राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कह रहा है कि चतुर्भुज कौन सा समास है, तो चतुर्भुज जो है यह यहाँ कौन सा समास हो जाएगा, तो तेईस नंबर का राइट आंसर बी नंबर बहुव्रीहि समास है। चतुर्भुज क्या है, बहुव्रीहि समास है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, तो आगे हमारा चौबीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, करके हाथ पैर कौन सा समास है, तो हाथ पैर जो है यहाँ पर कौन सा समास है, तो इसका राइट आंसर है चौबीस नंबर का हमारा क्या हो जाएगा, तो 24 का राइट आंसर बी नंबर द्विंदु हो जाएगा, ठीक है, द्विंदु। अब देखते हैं आगे की आगे हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, पच्चीस नंबर कह रहा है कि पंचवटी कौन सा समास है, तो पंचवटी जो है यह कौन सा समास होगा, तो पच्चीस नंबर का राइट आंसर जो है सी नंबर यानी द्विगु समास है। पंचवटी क्या है, द्विगु समास है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे का क्वेश्चन नंबर हमारा क्या, लंबोदर कौन सा समास है, तो लंबोदर जो है कौन सा समास होगा, तो इसका राइट आंसर यानी क्या बहुव्रीहि समास है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे की आगे हमारा क्वेश्चन क्या बता रहा है, कह रहा है कि कमजोर सॉरी कामचोर कौन सा समास है, तो कामचोर कौन सा समास होगा, तो यहाँ पर राइट आंसर सत्ताईस का बी नंबर तत्पुरुष समास है, ठीक है। ओके बहुत बढ़िया, फटाफट आप लोग को जवाब देना है, अगर जो लाइव देख रहे हैं, अगर बाद में देख रहे हैं तो आप भी कमेंट सेक्शन में बिल्कुल जवाब देना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप लोग अगर, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा अट्ठाईस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, चलिए तो अट्ठाईस का राइट आंसर जो हो जाता है हमारा, बहुत बढ़िया, आजकल जो है कौन सा समास है, वेरी गुड डी नंबर द्विंदु समास है, ठीक है, राइट आंसर हमारा डी नंबर हो जाएगा। अब देखेंगे आगे की आगे हमारा क्वेश्चन क्या बज रहा है, हाथ पैर कौन सा समास है, ये तो क्वेश्चन हम लोग देख चुके हैं, ठीक है, तो इसका उनतीस का ए नंबर यानी द्विंदु समास हो जाएगा। ओके चलिए अब देखते हैं आगे की आगे हमारा क्वेश्चन क्या बता रहा है, कि यथा समय समास है, तो यथा समय कौन सा समास है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा यानी सी नंबर, सी नंबर में क्या है, तो यहाँ पर हमारा अभी अभी भाव राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की आगे हमारा क्वेश्चन इकतीस नंबर क्या बता करेगी, प्रतिदिन कौन सा समास है, तो प्रतिदिन जो है ये कौन सा समास होगा, तो इसका राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा यानी कर्मधारय हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, अब देखेंगे एक शब्द के अनेक शब्द, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को तीन तीन जो प्रश्न पूछा जाता है तीन तीन करके, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एक शब्द का अनेक शब्द आ चुका है, यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न है हमारा, वह स्थान जहां सेना रहती है क्या कहलाती है, तो इसका राइट आंसर यानी बत्तीस नंबर का जो हमारा राइट आंसर हो जाता है तो बी नंबर छावनी कहलाता है, ठीक है, बी नंबर हो जाएगा। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या हो जा रहा है, जिसने गुरु से दीक्षा ली हो ए, उसे एक शब्द में कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, तैंतीस का राइट आंसर बी नंबर दीक्षित कहा जाता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि गिरा हुआ के लिए एक शब्द है, तो गिरा हुआ के लिए एक शब्द होगा तो क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हमारा चौबीस चौंतीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाता है सी नंबर हो जाएगा, यानी पतित हो जाएगा, ठीक है, पतित। अगर आप लोगों को अच्छी तरीके से तैयारी करना सब्जेक्टिव का या फिर ऑब्जेक्टिव का या फिर चैप्टर वाइज, तो आप लोगों को गूगल में हर हाल में BBP HELP dot com लिख लेना है और वहाँ से आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। मैं बार बार आप लोग को इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप लोग घर बैठे अच्छे तरीके से तैयारी कर पाए। अब यहाँ पर देखिए, आँखों के सामने के लिए एक शब्द होगा तो पैंतीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर यानी प्रत्यक्ष हो जाएगा, ठीक है? क्या जाएगा? प्रत्यक्ष। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोला है? छत्तीस नंबर कह रहा है कि जो स्त्री अभिनय करती हो उसके लिए एक शब्द है, तो इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा यानी छत्तीस नंबर का सी नंबर अभिनेत्री हो जाएगा। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन सैंतीस नंबर क्या होता है? शिव का उपासक कहलाता है, तो शिव का उपासक क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, शैव कहलाता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, तो आगे हमारा क्वेश्चन क्या होता है? अड़तीस नंबर कह रहा है कि वन चढ़ने वाला को क्या कहा जाता है? तो वन चढ़ने वाला को क्या कहा जाता है? अड़तीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी वनचर कहलाता है। ओके चलिए अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा क्या है, स्वीकार करने योग्य। तो स्वीकार करने योग्य को क्या कहा जाता है? तो इसका यानी उनतीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर वर्णे कहा जाता है, ठीक है। ओके चलिए बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर चालीस क्या बता रहा है, कह रहा है कि जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो तो उसको क्या कहा जाता है? तो इसका चालीस नंबर का हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या, जल्दी से आप लोग भी जवाब दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी विदुर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बता रहा है, कह रहा है कि जानने की इच्छा रखने वाले को कहते हैं, तो जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, जिज्ञासु कहते हैं। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बता रहा है, जो मापने में समर्थ हो उसे कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? तो बयालीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर जाएगा, मापदंड कहा जाता है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं विशेषण में। अब यहाँ पर जो है हमारा विशेषण आ चुका है, ये इसमें भी तीन नंबर प्रश्न का मतलब पूछा जाता है आप लोगों को, ठीक है। ये सारा जो पीडीएफ आप लोगों को BBP HELP dot com में मिल जाएगा, इसलिए आप लोगों को BBP HELP dot com में जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, तैंतालीस नंबर क्या है, कह रहा है कि समाज का विशेषण होगा, तो समाज का विशेषण क्या होगा? तो इसका राइट आंसर सामाजिक हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पे सामाजिक है, उसके सॉरी सामाजिक यहाँ भी है लेकिन सामाजिक होता है, ठीक है। Okay right answer B number हो जाएगा। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या होगा, भारत का विशेषण होगा, तो भारत का विशेषण क्या होगा? तो भारतीय, राइट आंसर हमारा ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर भी भारतीय है लेकिन नहीं होगा, आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिएगा एग्जाम अगर देने के लिए जाइएगा तो ये दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या बोल रहा है, करके आत्मा का विशेषण है, तो आत्मा का विशेषण क्या होता है? तो यहाँ पर हमारा पैंतालीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, आत्मीय हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा छियालीस नंबर क्वेश्चन क्या होता है, जाति शब्द का विशेषण होता है, तो जाति शब्द का विशेषण क्या होता है? तो छियालीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर जातीय हो जाएगा। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन सैंतालीस नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि उच्च शब्द का विशेषण है, तो उच्च शब्द का विशेषण क्या होता है? सैंतालीस नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, उच्चतर हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि आलस का विशेषण होगा, तो आलस का विशेषण क्या होगा आप लोग को जल्दी से बताने हैं। तो अड़तालीस का राइट आंसर हमारा सी नंबर हो जाएगा, यानी आलसी, आलस का क्या हो जाएगा? आलसी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा पचास नंबर क्वेश्चन क्या बता रहा है, कि नमक शब्द का विशेषण है, तो नमक शब्द का विशेषण क्या होता है? तो उनपचास नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी नमकीन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा पचास नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि स्वर्ण का विशेषण है तो स्वर्ण का विशेषण है तो क्या है इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, स्वर्णिम हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब आगे देखेंगे, आगे हमारा क्वेश्चन क्या हो रहा है, जगत का विशेषण है तो जगत का विशेषण क्या होता है, तो इक्यावन नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा सी नंबर, यानी जागतिक हो जाएगा, ठीक है, जागतिक। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन बावन नंबर क्या हो जाएगा, दीन का विशेषण है तो दीन का विशेषण क्या होता है, इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी दैनिक। दिन का विशेषण क्या होगा, दैनिक हो जाएगा। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन लिंग निर्णय करने के लिए बोला यहाँ है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन तीन तीन नंबर करके पूछा जाता है आप लोगों को, तो, तो ये भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ देखिए B B P help dot com आप लोग को याद रखना है, कहीं पर भी आपको सर्च करना है गूगल पे या फिर आप जो है प्ले स्टोर में या फिर कहीं पर भी सर्च करेंगे तो आपको BBP HELP मिल जाएगा, इसलिए आप लोग सर्च करके पढ़ना है, ठीक है। अब आम शब्द का जो है स्त्रीलिंग क्या होगा, आम शब्द क्या है, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, तो तिरपन नंबर का जो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, पुल्लिंग है। आम क्या है, मीठा होता है। अब देखते हैं, अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है, चौवन नंबर, भवन शब्द है तो भवन शब्द क्या है, तो इसका राइट आंसर चौवन नंबर का हमारा क्या हो जाएगा, ओके, तो राइट आंसर बी नंबर पुल्लिंग, भवन भी क्या है, पुल्लिंग है, ओके। चलिए अब देखेंगे आगे की और आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, पचपन नंबर, नदी शब्द है तो नदी जो है ये क्या है, स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है या फिर उभयलिंग है, तो यहाँ पर हमारा पचपन नंबर का जो राइट आंसर हो जाता है तो ए नंबर स्त्रीलिंग है, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की और आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर सभा कौन लिंग है, सभा जो है ये कौन लिंग है, तो यहाँ पर छप्पन नंबर का हमारा राइट आंसर क्या होगा, ए नंबर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए नंबर यानी स्त्रीलिंग है, क्या है, स्त्रीलिंग है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखते हैं आगे की ओर क्वेश्चन नंबर हमारा संतावन को देखेंगे तो संतावन नंबर क्वेश्चन आ चुकी है, क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि आत्मा कौन सा लिंग है, तो आत्मा जो है यहाँ पर कौन सा लिंग है, तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, संतावन का बी नंबर स्त्रीलिंग है। आत्मा क्या है, स्त्रीलिंग है, ठीक है, ओके बहुत बढ़िया। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर अंठावन नंबर बोला जा रहा है, कह रहा है कि भीड़ कौन लिंग है, तो भीड़ जो है कौन लिंग है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अंठावन का सी नंबर यानी स्त्रीलिंग है। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या हो रहा है, उनपचास नंबर, देह कौन सा लिंग है, तो देह जो है कौन सा लिंग है, तो इसका राइट आंसर यानी देह जो है स्त्रीलिंग है, यानी राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखते हैं साठ नंबर क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, आयु कौन लिंग है, तो आयु जो है या फिर कौन सा लिंग है, तो इसका राइट आंसर नंबर साठ नंबर का क्या हो जाएगा, तो बी नंबर हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, बी नंबर यानी स्त्रीलिंग है। आयु क्या है, स्त्रीलिंग है। तो आज हम लोगों ने
देखते हैं आगे का क्वेश्चन नंबर इकसठ क्या हो जाएगा, कह रहा है कि कवित्व के प्रथम पद में कौन सा रस है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी इकसठ नंबर का हो जाएगा, यानी वीर रस है। ओके चलिए अब देखते हैं आगे के आगे क्वेश्चन नंबर बासठ क्या हो जा रहा है, तुलसीदास की पत्नी का नाम क्या था, तो तुलसीदास की पत्नी का नाम क्या था, तो बासठ नंबर का आंसर बी नंबर यानी रत्नावली नाम था। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, तिहत्तर नंबर, सुभद्रा कुमारी चौहान को किस पार्टी का एमएलए चुना गया था, तो तिरसठ नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी कांग्रेस पार्टी का जो है यानी आ, क्या चुना गया, एमएलए चुना गया था। अब देखते हैं आगे का क्वेश्चन नंबर चौंसठ क्या बोला जा रहा है, यहाँ पर जो कह रहा है कि नाभादास किस धारा के कवि थे, तो राइट आंसर चौंसठ नंबर का क्या हो जाएगा, तो बी नंबर हो जाएगा, यानी सनवेग, सॉरी यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा देख लीजिए, सनवेग क्या है यहाँ पर देखिए, सद गुणोपासक राम भक्त धारा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग बी नंबर को अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए, ओके। चलिए अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पैंसठ क्या बता रहा है, सूरदास किस भाषा के प्रसिद्ध कवि हैं? तो पैंसठ नंबर का हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, यानी ब्रज भाषा, ओके। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियासठ क्या बता रहा है, कह रहा है कि भूषण रीतिकाल की किस धारा के कवि हैं? तो कवि हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो डी नंबर यानी रीति युक्त धारा के कवि हैं, ओके। चलिए अब यहाँ देखेंगे क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है, सड़सठ नंबर, सूरदास किस भक्त के कवि हैं? तो सूरदास किस भक्त के कवि हैं? तो यहाँ पर हमारा सैंसठ नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, कृष्ण भक्त के, ओके। चलिए अब यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, अड़सठ नंबर, ऋण का विलोम है। तो ऋण का विलोम शब्द क्या होता है? तो सी नंबर हो जाएगा, यानी उरीन, ठीक है, उरीन हो जाएगा। अब देखते हैं आगे की ओर, अनादर का विलोम शब्द क्या होगा? तो अनादर का आदर हो जाएगा, राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे क्वेश्चन हमारा सत्तर नंबर क्या है कि कमल का पर्यायवाची शब्द है। तो कमल का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी सरोज हो जाएगा, ठीक है। कमल का पर्यायवाची क्या होता है? सरोज होता है, हो जाता है। तो आज हम लोग जो सत्तर क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट था वो सारे कवर कर चुके हैं। बिल्कुल ये सेलेक्टिव क्वेश्चन है, आप लोग को इस वीडियो को शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो आप लोग को मिलता रहे। और आप, आप लोगों का जो है लाइव क्लासेस के लिए जो है चैनल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाला हुआ है, जाकर के वहाँ से देख सकते हैं।
क्या बोला जा रहा है? रजनीश का संधि विच्छेद है। जी हाँ, तो रजनीश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो 71 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं रजनी जोड़ ईश हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 72 क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। पावन का संधि विच्छेद है। जी हाँ, पावन का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे राइट आंसर 72 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं पौजोर अन हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 73 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सत्कार का संधि विच्छेद है। जी हाँ, सत्कार का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो 73 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं सतजोड़ कार हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 74 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। विद्यालय का संधि विच्छेद है। जी हाँ, तो विद्यालय का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे राइट आंसर 74 में ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं विद्या जोड़ आलय हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 75 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। दिनेश का संधि विच्छेद है। जी हाँ, तो दिनेश का संधि विच्छेद क्या है? तो 75 में right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं दिन जोड़ ईश हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 76 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ, क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है। आगमन में कौन सा उपसर्ग है? जी हाँ, आगमन में कौन सा उपसर्ग है? तो 76 में राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं आ। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 77 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। पूर्णिमा में कौन सा प्रत्यय है? जी हाँ, पूर्णिमा में कौन सा प्रत्यय है? तो 77 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं ईमा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 78 को देख लीजिए आप क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जलज कौन सा समास है? जी हाँ, तो जलज कौन सा समास है? तो 78 में राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा नहीं, कर्मधारय समास हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। देवालय कौन सा समास है? जी हाँ, तो देवालय कौन सा समास है? तो सेवेंटी नाइन में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा नहीं, तत्पुरुष समास। चलिए अभी यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन हो चुका है, एट्टी को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। लंबोदर कौन सा समास है? जी हाँ, तो लंबोदर कौन सा समास है? एट्टी में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, बहुव्रीहि समास है। चलिए अभी क्वेश्चन नंबर एट्टी वन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। रात दिन कौन सा समास है? तो रात दिन कौन सा समास हो जाएगा? तो 81 में right answer option number C correct हो जाएगा, जी हाँ, द्वंद्व समास हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 81 को हो चुका है, तो 82 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। प्रतिदिन कौन सा समास है? जी हाँ, तो प्रतिदिन कौन सा समास है? तो 82 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं अब ये भी भाव समास है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 83 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। आग का पर्यायवाची शब्द है, जी हाँ, तो आग का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, आग का अग्नि हो जाएगा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 84 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। ईश्वर का पर्यायवाची शब्द है, जी हाँ, ईश्वर का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं परमात्मा हो जाएगा। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर 85 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ, तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है देखिए, राइट आंसर बताइए। अंधकार का विलोम है, जी हाँ, तो अंधकार का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, अंधकार का प्रकाश। चलिए क्वेश्चन नंबर 86 को देख लीजिए अब क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। अवदेह का विलोम है, जी हाँ, तो अवदेह का विलोम क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी अवदेह का सौदेह हो जाएगा। चलिए देख लीजिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 86 87 क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। गोरा का विलोम है, जी हाँ, तो गोरा का विलोम क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी यानी गोरा का काला हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 88 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 88 में करेक्ट होगा। ठंडा का विलोम है, जी हाँ, तो ठंडा का विलोम क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यानी ठंडा का गर्म बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 89 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। दिवाकर का विलोम है, जी हाँ, तो दिवाकर का विलोम क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए यानी निशाकर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 90 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। साधारण का विपरीतार्थक शब्द है, जी हाँ, तो साधारण का उल्टा शब्द क्या हो जाएगा? यहाँ पे 90 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, साधारण का और साधारण हो जाएगा। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 91 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ, क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है। जिसका आचरण अच्छा है उसके लिए एक शब्द है, जी हाँ, उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो option number C, option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं सदाचारी हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 91 हो चुका है, अब 92 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। जिसके पास धन ना हो उसके लिए एक शब्द है, जी हाँ, उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन ए यानी निर्धन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 92 हो चुका है, अब 93 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। घोड़ा बेचकर सोना मुहावरा का अर्थ है, जी हाँ, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए यानी गहरी नींद में सोना करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 94 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चैन की बंसी बजाना मुहावरा का अर्थ है, जी हाँ, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा?
तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, आराम से रहना। चलिए अब 95 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हुआ। जी हाँ, क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे। राई का पहाड़ बनाना मुहावरा का अर्थ है, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी यानी छोटी बात को बढ़ा चढ़ा बढ़ा चढ़ा कर करना। चलिए क्वेश्चन 96 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। हाथ पाँव मारना मुहावरा का अर्थ है, इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी प्रयास करना करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब नाइन्टी को देख लीजिए क्या बोला जाए नाइन्टी सेवन में, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ है, जी हाँ, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो 97 में right option number B correct हो जाएगा, नहीं तेज दौड़ना हो जाएगा। चलिए अब 98 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। धर्म का विशेषण है, जी हाँ, धर्म का विशेषण क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए यानी धार्मिक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब 99 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। राष्ट्रीय का विशेषण है, तो राष्ट्रीय का विशेषण क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, राष्ट्रीय का राष्ट्रीय हो जाएगा। चलिए अब 99 हो चुका है, अब यहाँ पे 100 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चरित्र का विशेषण है, जी हाँ, तो चरित्र का विशेषण क्या हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं चारित्रिक। जी हाँ, तो हम लोगों ने हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया और मैंने आपको बताया कि हम लोग पाँच सौ क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, तो अभी आपको क्लास क्लास तक बने रहना, जी हाँ, क्योंकि मैंने आपको चैलेंज किया था, देखते हैं कि आज कौन हारता है यानी कौन क्लास को सबसे पहले छोड़ता है, तो आज ही देखा जाएगा। वैसे स्टूडेंट अगर जो क्लास में पढ़ने के लिए जुड़े हैं तो वो कभी किसी हाल में क्लास को छोड़ेगा नहीं, जी हाँ, क्योंकि जब तक वो क्लास को एंड नहीं करेगा क्लास को नहीं छोड़ेगा। देखते हैं कि कौन क्लास के लास्ट तक बनी रहता है और साथ साथ में आंसर बताते चले हैं। तो हम लोग यहाँ पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर हंड्रेड वन की ओर और आप लोग साथ साथ में आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ, अगर आप ये पाँच सौ क्वेश्चन को देख लेंगे आपको बुक खोलकर अभी देखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, जी हाँ, क्योंकि ये बुक से ही जो पाँच सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारा छाट कर निकाला गया है। अगर आप इस क्लास को देख लेंगे तो आप एग्जाम में निश्चित हो जाएंगे, जी हाँ, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेना नहीं होगा। जी हाँ, तो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड वन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। परगीत और समाज निबंध किस निबंध संग्रह से लिया गया है? जी हाँ, तो कौन से निबंध संग्रह से लिया गया है? जब हंड्रेड वन में राइट ऑप्शन में डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं वाद विवाद संवाद से। चलिए अब क्वेश्चन नंबर हंड्रेड टू को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। आदमी शब्द है, जी हाँ, आदमी कैसा शब्द है? यहाँ पे राइट ऑप्शन में बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं फारसी शब्द है। चलिए अब देख लेंगे next question, question hundred three क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। स्वरूप या रचना के अनुसार वाक्य के भेद है, जी हाँ, तो वाक्य के कितने भेद है? तो यहाँ पे हंड्रेड थ्री में राइट ऑप्शन में सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं तीन भेद है। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हंड्रेड फोर को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। मैं देखता हूँ वाक्य है, जी हाँ, तो ये कैसा वाक्य है? तो हंड्रेड फोर में ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं एक सरल वाक्य है। चलिए अब यहाँ पे देख लीजिए हंड्रेड फाइव क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। त्रिज किस प्रकार की रचना है? जी हाँ, तो त्रिज जो है वो किस प्रकार की रचना है? तो यहाँ पे हंड्रेड फाइव में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं आधुनिक त्रासदी की रचना है। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हंड्रेड सिक्स को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। कहीं नहीं वही कविता संग्रह किसके द्वारा रचित है? जी हाँ, ये किसके द्वारा रचित कविता है? तो हंड्रेड सिक्स में राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, अशोक वाजपेयी द्वारा रचा हुआ है। चलिए क्वेश्चन हंड्रेड सेवन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। ज्ञानेंद्र पति किस प्रशासनिक पद पर थे? जी हाँ, तो कौन से प्रशासनिक पद पर थे? तो अभी हंड्रेड सेवन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं कारा अधीक्षक। चलिए अभी क्वेश्चन हंड्रेड एट को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। गुलर का फूल होना मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ, तो इस मुहावरा का क्या अर्थ हो जाएगा? तो हंड्रेड एट में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं कभी भी दिखाई ना देना। चलिए क्वेश्चन हंड्रेड नाइन को देखेंगे क्या बोला जा रहा है नाइन में, राइट आंसर बताइए। हेनरी लोपेज का जन्म कब हुआ था? जी हाँ, तो हेनरी लोपेज का जन्म कब हुआ था? तो हंड्रेड नाइन में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था। चलिए अब क्वेश्चन हंड्रेड टेन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। भीड़ शब्द संज्ञा है, जी हाँ, कौन सा संज्ञा है? तो हंड्रेड टेन में right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं समूहवाचक संज्ञा है। चलिए अब हंड्रेड अब हंड्रेड इलेवन को देख लेंगे क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। यात्रा शब्द है, जी हाँ, तो यात्रा कैसा शब्द है? तो यहाँ पे हंड्रेड इलेवन में राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, स्त्रीलिंग है। चलिए यहाँ पे हंड्रेड ट्वेल्व को देख लेंगे क्या बोला जा रहा है, फिर आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चमक शब्द है, जी हाँ, तो कैसा शब्द है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं स्त्रीलिंग शब्द है। चलिए अब क्वेश्चन हंड्रेड थर्टीन को देख लेते हैं क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। महान रूसी कथाकार कौन थे? जी हाँ, कौन महान रूसी कथाकार थे? तो यहाँ हंड्रेड थर्टीन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं लेओ तोल्स्तोय हो जाएगा। चलिए
तो सबसे पहले कौन कौन सब्जेक्ट का पीडीएफ मिलेगा आप लोग को मैं बता दूँ। देखिए हिस्ट्री का मिलेगा, ज्योग्राफी का मिलेगा, पोल साइंस का मिलेगा, साइकोलॉजी का मिलेगा, सोशोलॉजी का मिलेगा, उसके बाद इकोनॉमिक्स का मिलेगा, म्यूजिक का मिलेगा, उर्दू का मिलेगा, इंग्लिश का मिलेगा और हिंदी का मिलने वाला है। तो देखिए कैसे मिलेगा आप लोग को, सबसे पहले आप लोग, और वो भी एक हज़ार प्रश्न को मिलने वाला सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव को। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं गूगल में। तो गूगल में आने के बाद आप लोग को टाइप करना है, क्या टाइप करना है, B B P help dot com, जिस तरीके से मैं यहाँ पर टाइप किया हूँ, ठीक है, है ना, यहाँ B B P help dot com, इस तरीके से आप लोग को टाइप करके सर्च कर देना है, ठीक है। तो सर्च करने के बाद अब देखिए यहाँ पर आप लोग को सारा सब्जेक्ट का पीडीएफ देखिए मैं एक बार बता दे रहा हूँ पूरी तरीके से दिखेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग कुछ भी जो आगे करिएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हिस्ट्री है, ठीक है। तो हिस्ट्री के सामने में लिखा है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, यहाँ पर सब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो आप जहाँ पर भी क्लिक करेंगे वहाँ पर आप लोग को सारा कंटेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए अब मान लीजिए ऑब्जेक्टिव पढ़ना तो ऑब्जेक्टिव के सामने क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके नीचे आएंगे, यहाँ पर अब हमारा क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो ऑब्जेक्टिव में क्लिक करेंगे, यानी हिंदी का है, उसका ज्योग्राफी का है, पोल साइंस का है, इंग्लिश का है, साइकोलॉजी का है, होम साइंस का है, सोशोलॉजी का है, उर्दू का है, उसके इकोनॉमिक्स का है, उसके म्यूजिक का है। और यहाँ पर आप लोग ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं, यहाँ से ऑनलाइन टेस्ट पढ़ सकते हैं। नीचे।
हंड्रेड फोर्टीन को देख लेंगे क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। 1870 से 90 के बीच मोपासा की लगभग कितनी कहानियां प्रकाशित हुई थी? जी हाँ, तो कितनी हुई थी? तो यहाँ पे हंड्रेड फोर्टीन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं लगभग 300 कहानियां। चलिए आप देख लेंगे यहाँ पे क्वेश्चन हंड्रेड फिफ्टीन क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। मैंने भोजन नहीं किया और इसलिए मेरी भूख नहीं मिटी, किस वाक्य का उदाहरण है? ये कैसे वाक्य का उदाहरण है? तो यहाँ पे हंड्रेड फिफ्टीन में ऑप्शन में बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। चलिए मैं क्वेश्चन हंड्रेड सिक्सटीन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। शुद्ध वाक्य है, जी हाँ, तो इसमें कौन सा शुद्ध वाक्य है? तो हंड्रेड सिक्सटीन में ऑप्शन में डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं यह बात कहने में किसी को संकोच नहीं होगा, ये क्या है, शुद्ध वाक्य है। चलिए आप देख लीजिए अभी क्वेश्चन हंड्रेड सेवेंटीन क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। तेरी कुड़माई हो गई का किस कहानी से संबंध है? जी हाँ ये किस कहानी से संबंध है इसका? तो भाई वन हंड्रेड सेवेंटीन का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, उसने कहा था। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन हंड्रेड एटीन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। रक्षक शब्द में प्रत्यय है। जी हाँ तो रक्षक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो वन हंड्रेड एटीन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, अक। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन देख लेंगे हंड्रेड नाइनटीन क्या बोला जा रहा है। अर्धनारीश्वर पाठ के लेखक कौन है? जी हाँ तो कौन अर्धनारीश्वर पाठ के लेखक है? तो हंड्रेड नाइनटीन में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ रामधारी सिंह दिनकर। चलिए अब देख लेंगे हंड्रेड ट्वेंटी क्या बोला जा रहा है। फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। पुराण शब्द विशेषण है। जी हाँ तो पुराण शब्द का विशेषण क्या हो जाएगा? तो वन हंड्रेड ट्वेंटी में ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, पौराणिक। चलिए आप देख लेंगे यहाँ पे one hundred one hundred twenty one क्या बोला जा रहा है। राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। यह नया माल है, इस वाक्य में नया शब्द है। जी हाँ तो नया शब्द क्या है? तो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, विशेषण है। चलिए आप देख लेंगे यहाँ पे हंड्रेड ट्वेंटी टू क्या बोला जा रहा है। फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। भगत सिंह ने कैसी मृत्यु को सुंदर कहा है? जी हाँ तो उन्होंने कैसी मृत्यु को सुंदर कहा है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, देश सेवा के बदले दी गई फांसी को। चलिए आप देख लेंगे यहाँ पे 123 क्या बोला जा रहा है। राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। निराधार शब्द का संधि विच्छेद क्या है? जी हाँ तो इस शब्द का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो 123 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, निजोर आधार हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे यहाँ पे क्वेश्चन 124 और आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। यशोदा का सही संधि विच्छेद क्या होगा? जी हाँ तो यशोदा का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो 124 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, यह सहज और दा हो जाएगा। चलिए अभी 125 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। रामपुरवा कहाँ है? जी हाँ तो रामपुरवा कहाँ है? तो 125 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, भीती हरवा के पास है। चलिए तो देख लेंगे आप 126 क्या बोला जा रहा है। देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। परलोक शब्द में उपसर्ग है। जी हाँ तो परलोक शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो 126 में राइट आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? जी हाँ ऑप्शन नंबर ए पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए 127 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सपरिवार शब्द में उपसर्ग है। जी हाँ तो कौन इसमें उपसर्ग है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ सौ हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन हंड्रेड ट्वेंटी एट क्या बोला जा रहा है। मुन्नी कौन थी? जी हाँ तो मुन्नी कौन थी? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं विष्णु की बेटी थी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन क्या बोला जा रहा है। मलिक मोहम्मद जायसी की मृत्यु कब हुई? जी हाँ तो उनकी मृत्यु कब हुई थी? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ लगभग पंद्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन वन हंड्रेड थर्टी क्या बोला जा रहा है। देखिए राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। ईमानदार शब्द का विलोम होगा। जी हाँ ईमानदार शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी यानी बेईमान बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन वन हंड्रेड थर्टी वन क्या बोला जा रहा है। रात का विलोम है। जी हाँ तो रात का विलोम क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यानी दिन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन वन हंड्रेड थर्टी टू क्या बोला जा रहा है। तुलसीदास ने अपने युग की किन दो साहित्यिक भाषाओं को अपनाया है? जी हाँ कौन सी दो भाषा है? तो 132 में right option number C correct हो जाएगा नहीं, अवधि और ब्रज भाषा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 133 क्या बोला जा रहा है। जो खाने योग हो वह है। जी हाँ जो खाने योग हो वह क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, खाद्य हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 134 क्या बोला जा रहा है। कार्य करने वाला के लिए एक शब्द है। जी हाँ तो कौन सा शब्द हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए यानी कार्यकर्ता बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 135 क्या बोला जा रहा है।
नाभादास का काव्य रचना क्षेत्र था। जी हाँ तो कौन सा क्षेत्र था? तो ऑप्शन नंबर सी यानी वृंदावन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए अभी क्वेश्चन वन हंड्रेड थर्टी सिक्स क्या बोला जा रहा है। शेर सिंह का शास्त्र संपन्न नामक आख्यानक काव्य किसके द्वारा लिखा गया है? जी हाँ तो किसके द्वारा लिखा गया है? तो यहाँ पे राइट से कौन सा करेक्ट हो जाए वन हंड्रेड थर्टी सिक्स में। जी हाँ तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा नहीं, जयशंकर प्रसाद द्वारा। चलिए अब देख लीजिए अभी क्वेश्चन वन हंड्रेड थर्टी सेवन क्या बोला जा रहा है और राइट से बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चंद्रशेखर शब्द कौन सा समास है? जी हाँ तो कौन सा समास है? यहाँ पे राइट ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा नहीं, बहुव्रीहि समास है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 138 क्या बोला जा रहा है? रसोई घर कौन समास है? जी हाँ कौन सा समास है? तो 138 में ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, तत्पुरुष समास है। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन 139 क्या बोला जा रहा है। कवियों के कवि किसे कहा जाता है? जी हाँ तो किसको कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर डी यानी शमशेर बहादुर सिंह करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 140 क्या बोला जा रहा है। देखिए और राइटर से बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। अंगूठा चूमना मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ तो कौन सा मुहावरा का अर्थ हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, खुशामद करना। चलिए अब 141 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। साकार का विलोम है। जी हाँ साकार का विलोम क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, साकार का निराकार। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन वन क्या बोला जा रहा है। निश्चय का संधि विच्छेद है। जी हाँ तो कौन सा संधि विच्छेद हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए ने निहित चाहे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन वन क्या बोला जा रहा है। भूषण किस काल के कवि माने जाते हैं? जी हाँ तो कौन सी काल के कवि माने जाते हैं? तो यहाँ पे 143 में राइट ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ रीति काल के कवि माने जाते हैं। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 144 क्या बोला जा रहा है। देवता का पर्यायवाची शब्द है, जी हाँ तो कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए ने देव बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 145 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। रघुवीर सहाय का जन्म स्थान है, जी हाँ तो कहाँ इनका जन्म स्थान है? तो वन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं लखनऊ हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 146 क्या बोला जा रहा है। मलयज की रचना नहीं है, तो कौन सी मलयज की रचना नहीं है इनमें से? तो 146 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, न आने वाला कल। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 147 क्या बोला जा रहा है। ज्ञात का विलोम है, जी हाँ तो ज्ञात का विलोम क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन बी यानी अज्ञात बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे देख लीजिए 148 क्या बोला जा रहा है, भारत का विशेषण है, जी हाँ तो भारत का विशेषण क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी यानी भारतीय करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 149 क्या बोला जा रहा है। संपूर्ण क्रांति के रचनाकार है, जी हाँ तो कौन इस क्रांति के रचनाकार है? तो यहाँ पे direct option number C correct हो जाएगा, नहीं जयप्रकाश नारायण हो जाएगा। चलिए तो अब देख लीजिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 150 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चंद्र शर्मा गुलेरी का जन्म हुआ था, जी हाँ तो कहाँ पे चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म हुआ था? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। चलिए आप देख लीजिए यहाँ पे वन हंड्रेड फिफ्टी वन क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। बालकृष्ण भट्ट का जन्म हुआ था, जी हाँ तो कहाँ इनका जन्म हुआ था? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यानी तेईस जून अठारह सौ चौवालीस ईस्वी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
चलिए अब देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन 152 क्या बोला जा रहा है, पलटन का विदूषक कौन था? जी हाँ, तो कौन पलटन का विदूषक था? यहाँ पे 152 में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं वजीरा सिंह था। जी हाँ, देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 153 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। माटी की मूर्ति रचना किसकी है? जी हाँ, तो माटी की मूर्ति रचना किसकी है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं राम वृक्ष बेनीपुरी की है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 154 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई है? जी हाँ, तो कौन सी कृति है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं शुद्ध कविता की खोज। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन वन क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए। आज्ञा के पिता का नाम था। जी हाँ, तो आज्ञा के पिता का नाम क्या था? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? जी हाँ, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, डॉक्टर हीरानंद शास्त्री हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए अभी क्वेश्चन 156 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हुआ। जी हाँ, क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है। प्रथम विश्व युद्ध में इंग्लैंड किसके विरुद्ध लड़ा था? जी हाँ, तो किसके विरुद्ध लड़ा था? तो यहाँ पे 156 में right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं जर्मनी के विरुद्ध लड़ा था। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 157 क्या बोला जा रहा है, चंपारण में धांगर कहाँ से आए? जी हाँ, तो कहाँ से धांगर आए थे? तो यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, जी हाँ, छोटा नागपुर से। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 158 क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए। सिपाही की माँ किस एकांकी संग्रह से लिया गया है? जी हाँ, तो कौन से एकांकी संग्रह से लिया गया है? यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, अंडे के छिलके तथा अन्य एकांकी हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 159 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में कौन परले की छाया के कवि है? जी हाँ, कौन परले की छाया के कवि है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाए, जयशंकर प्रसाद। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 160 क्या बोला जा रहा है, सलाम कहानी संग्रह के कहानीकार है। जी हाँ, कौन इसके कहानीकार है? यहाँ पे 60 में right answer option number B Om Prakash Valmiki. जी हाँ, आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 161 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए। कौन सी रचना मलयज की नहीं है? जी हाँ, तो कौन सी रचना मलयज की नहीं है? यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं सुनो राधिके। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 162 क्या बोला जा रहा है, पंडित राम अवतार क्या थे? जी हाँ, तो ये क्या थे? यहाँ पे 162 में ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ज्योतिषी और क्या थे, ये वैद्य थे। चलिए आप क्वेश्चन देख लीजिए 163 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। जय कृष्ण मूर्ति का जन्म कब हुआ था? जी हाँ, तो कब जन्म हुआ था इनका? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बारह मई अठारह सौ पंचानवे ईस्वी को हुआ था। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 164 क्या बोला जा रहा है, पद्मावत के रचनाकार है। जी हाँ, तो कौन पद्मावत के रचनाकार है? यहाँ पे 164 में ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं मलिक मोहम्मद जायसी। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 165 क्या बोला जा रहा है, सूरदास के गुरु का क्या नाम था? जी हाँ, तो इनके गुरु का क्या नाम था? तो यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं वल्लभाचार्य हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 166 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए। तुलसीदास का मूल नाम क्या था? जी हाँ, तो इनका मूल नाम क्या था? यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, जी हाँ, नहीं राम बोला था। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 167 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। भक्तमाल के रचयिता कौन है? जी हाँ, तो कौन भक्तमाल के रचयिता है? यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं नाभादास। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 168 क्या बोला जा रहा है, भूषण के पिता का नाम था, जी हाँ तो इनके पिता का नाम क्या था? तो वन हंड्रेड सिक्सटी एट में ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाने, रत्नाकर त्रिपाठी हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन देख लीजिए वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन क्या बोला जा रहा है, जयशंकर प्रसाद किस वाद के कवि थे? जी हाँ तो कौन सी वाद के कवि थे? तो यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं छायावाद के। चलिए अब देख लीजिए क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सेवेंटी क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए, बिखरे मोती क्या है? जी हाँ तो बिखरे मोती क्या है, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? जी हाँ यानी ऑप्शन नंबर डी कहानी संग्रह है। चलिए आप देख लीजिए हंड्रेड सेवेंटी वन क्या बोला जा रहा है, शमशेर बहादुर सिंह की पत्नी का नाम क्या है? जी हाँ तो उनकी पत्नी का नाम क्या है? यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं धर्म देवी हो जाएगा। चलिए देख लीजिए हमें क्वेश्चन हंड्रेड सेवेंटी टू क्या बोला जा रहा है, मुक्तिबोध की माँ का नाम क्या था? जी हाँ इनकी माँ का नाम क्या था? यहाँ पे right answer option B correct हो जाएगा, नहीं पार्वती बाई हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन हंड्रेड सेवेंटी थ्री क्या बोला जा रहा है, आशीर्वाद का संधि विच्छेद करें। जी हाँ तो आशीर्वाद का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ आशीर्वाद हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन हंड्रेड सेवेंटी फोर क्या बोला जा रहा है, नायक किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ तो कौन सी संधि का उदाहरण है? यहाँ पे वन हंड्रेड सेवेंटी फोर में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ अयादि संधि हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड सेवेंटी फाइव क्या बोला जा रहा है, सदैव किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ कौन सी संधि का उदाहरण है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, नहीं वृद्धि संधि का। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स क्या बोला जा रहा है, सन्मति का संधि विच्छेद क्या होगा? जी हाँ तो कौन सा संधि विच्छेद होगा? यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं सतजोर मती हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन हंड्रेड सेवेंटी सेवन क्या बोला जा रहा है, देश है आनंद जिसके अर्थात दशानन, रावण में कौन सा समास है? जी हाँ कौन सा समास है? जब वन हंड्रेड सेवेंटी सेवन में राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं बहुव्रीहि समास है। चलिए आप देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सेवेंटी एट क्या बोला जा रहा है, गजानन शब्द किस समास का उदाहरण है? जी हाँ कौन सी समास का उदाहरण है? यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं बहुव्रीहि समास का। चलिए आप देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। चरण कमल में प्रयुक्त माल समास है, जी हाँ कौन सा प्रयुक्त समास है? यहाँ पे 179 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कर्मधारय समास। चलिए आप देख लीजिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 180 क्या बोला जा रहा है, घुड़सवार में समास है। जी हाँ तो घुड़सवार में कौन सा समास है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं तत्पुरुष समास है। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन हंड्रेड एट्टी वन और आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है, अतिशय का विलोम है। जी हाँ अतिशय का विलोम क्या हो जाएगा? ऑप्शन में ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अतिशय का कम हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन हंड्रेड एट्टी टू क्या बोला जा रहा है, आकर्षण का विलोम है, आकर्षण का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आकर्षण का विकर्षण हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन एट्टी थ्री क्या बोला जा रहा है, पूर्ण का विलोम है। जी हाँ तो पूर्ण का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे 83 में राइट आंसर ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं पूर्ण का आदर हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 184 क्या बोला जा रहा है, अनाथ का विलोम है। जी हाँ तो अनाथ का विलोम क्या हो जाएगा? तो 184 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अनाथ का सनाथ हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 185 क्या बोला जा रहा है, धुंधला में कौन सा प्रत्यय है? जी हाँ तो धुंधला में कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे 85 में right answer option number A correct हो जाएगा, जी हाँ नहीं ला हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 186 क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित पद एक प्रत्यय लगाने से बने हैं, इनमें से कौन सा पद गलत है? जी हाँ तो कौन सा पद गलत है? तो अभी 186 में right option number D correct हो जाएगा, नहीं पक्षी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 187 क्या बोला जा रहा है? विज्ञान में कौन सा प्रत्यय है? जी हाँ तो कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे right option number C correct हो जाएगा, नहीं अन हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 188 क्या बोला जा रहा है? निर्वासित में प्रत्यय है। जी हाँ कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं इत हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 189 क्या बोला जा रहा है? अमृत का पर्यायवाची नहीं है। अमृत का कौन सा पर्यायवाची नहीं है? यहाँ पे 189 में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ रसाल नहीं है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 190 क्या बोला जा रहा है? हाथी का पर्यायवाची नहीं है। तो कौन सा हाथी का पर्यायवाची नहीं है? तो यहाँ पे 190 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं हस्त नहीं है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 91 क्या बोला जा रहा है? काठ का उल्लू मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ तो क्या इस मुहावरे का अर्थ है? तो यहाँ पे 191 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मूर्ख हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 192 क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? कुपमंडुक होना मुहावरा का क्या अर्थ होगा? जी हाँ, इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं अत्यंत सीमित ज्ञान होना। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 193 क्या क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है? कच्चे घड़े पानी भरना मुहावरा का क्या अर्थ है? जी हाँ तो इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं ठीक ढंग से कम यानी काम ना करना। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन 94 क्या बोला जा रहा है? चूड़ियां पहनना मुहावरा का क्या अर्थ होगा? जी हाँ तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? 194 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कायरता दिखाना। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 195 क्या बोला जा रहा है? रात्रि का पर्यायवाची है। जी हाँ तो रात्रि का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं विभावरी हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 196 क्या बोला जा रहा है? इंद्र का पर्यायवाची है। जी हाँ तो इंद्र का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं इंद्र का मधुआ हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 197 क्या बोला जा रहा है? बेईमान में कौन सा उपसर्ग है? जी हाँ तो कौन सा उपसर्ग है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बे हो जाएगा। चलिए तो देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 98 क्या बोला जा रहा है? किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? जी हाँ तो कौन सा शब्द है? यहाँ पे 198 में राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? जी हाँ एक करेक्ट हो जाएगा, उपकार हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 199 क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। विज्ञान में कौन सा उपसर्ग है? जी हाँ तो कौन सा उपसर्ग है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं वी हो जाएगा। चलिए तो देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 200 क्या बोला जा रहा है? प्रतिकूल शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है? जी हाँ कौन सा उपसर्ग है? तो टू हंड्रेड में राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं प्रति हो जाएगा।
जी हाँ, आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन टू हंड्रेड वन क्या बोला जा रहा है, देखिए फटाफट राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। ओ सदा नीरा निबंध किस पुस्तक से लिया गया है? जी हाँ तो कौन सी पुस्तक से लिया गया है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, बोलते छंद से। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन टू हंड्रेड टू और आप लोग साथ साथ में आंसर बताते चलेगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। कृष्ण का विलोम है। जी हाँ तो कृष्ण का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, शुक्ल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन टू हंड्रेड थ्री क्या बोला जा रहा है? स्तुति का विलोम है। जी हाँ तो स्तुति का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो भाई टू हंड्रेड थ्री में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाने, स्तुति का निंदा हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 204 क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। यथार्थ के इस लेन देन का नाम ही संसार है, यह पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? जी हाँ, ये पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मलियज के द्वारा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 205 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जिसका जन्म पहले हुआ हो यानी बड़ा भाई हो वह वह है जी हाँ, तो वह क्या है? यहाँ पे 205 में राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, यानी अग्रज हो जाएगा। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 206 क्या बोला है, देखिए वो राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जिसके बिना काम ना चले ना चल सके उसके लिए एक शब्द है जी, उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number A बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं अपरिहार्य हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 207 क्या बोला जा रहा है, मुक्ति बोध का जन्म स्थल कहाँ है? जी हाँ, तो मुक्ति बोध का जन्म स्थल कहाँ है? तो यहाँ पे right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, श्योपुर हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 208 क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। झंझट शब्द का पर्यायवाची होगा, जी हाँ, तो झंझट शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बवाल हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 209 क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। डरावना शब्द का पर्यायवाची होगा, जी हाँ, तो डरावना शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, भयानक। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 210 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। पंचायती राज में क्या खो गया है? जी हाँ, तो क्या खो गया है? तो यहाँ पे right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं पंच परमेश्वर खो गया है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन two hundred two hundred eleven क्या बोला जा रहा है, नील गाय शब्द कौन समास है? जी हाँ, तो कौन सा समास है नील गाय शब्द? यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं कर्मधारय समास है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 212 क्या बोला जा रहा है, वेरी गुड, तो राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। नवयुवक शब्द कौन समास है? जी हाँ, तो कौन सा समास है नवयुवक शब्द? तो यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं कर्मधारय समास है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 213 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। रस्सी का टुकड़ा के रचनाकार है, जी हाँ, तो रस्सी का टुकड़ा के रचनाकार कौन है? तो भाई 213 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं गाइडी मोपासा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप क्वेश्चन 214 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, सेना शब्द है, जी हाँ, तो कैसा शब्द है सेना? यहाँ पे 214 में ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, जी नहीं स्त्रीलिंग शब्द है। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 215 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप है, जी हाँ, तो कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं कवयित्री राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 216 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। कौन लेखक कांगो के शिक्षा मंत्री यानी वित्त मंत्री एवं प्रधानमंत्री रह चुके हैं? तो कौन से लेखक हैं? तो भाई 216 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी यानी हेनरी लोपेज हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 217 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। निम्न में से शुद्ध शब्द है, जी हाँ, कौन सा शुद्ध शब्द है यहाँ पे? तो 217 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं प्रशंसा राइट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 218 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए।
सत शब्द है। जी हाँ तो कैसा शब्द है सत? तो यहाँ पे ट्वेंटी टू हंड्रेड एट्टीन में right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं तत्सम शब्द है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन टू हंड्रेड नाइनटीन क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। क्लर्क की मौत शीर्षक में क्लर्क का क्या नाम है? जी हाँ तो क्लर्क का क्या नाम है? हाँ तो यहाँ पे 219 में राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए तो अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 220 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। द का उच्चारण स्थान क्या है? जी हाँ तो द का उच्चारण स्थान क्या है? तो यहाँ पे right answer option option number B correct हो जाएगा, नहीं दंत हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 221 क्या बोला जा रहा है, देखिए सुबह हुई इसलिए पक्षी चहक उठे वाक्य है। जी हाँ कैसा वाक्य है ये? तो 221 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं यह मिश्र वाक्य है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 222 क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए। अकाल पड़ेगी और लोग मरेंगे वाक्य है। जी हाँ तो कैसा वाक्य है ये? तो 222 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ नहीं ये संयुक्त वाक्य है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 223 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। हिंदी कहानी के विकास में मील का पत्थर कौन सी कहानी में मानी जाती है? जी हाँ तो कौन सी कहानी को मानी जाती है? तो भाई 223 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं उसने कहा था। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 224 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए। निम्न में से सार्वनामिक विशेषण है। जी हाँ तो कौन सा सार्वनामिक विशेषण है? तो यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं ऐसा आदमी नहीं देखा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 225 क्या बोला जा रहा है। प्रेम शब्द का विशेषण है। जी हाँ तो प्रेम शब्द का विशेषण क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं प्रेमी हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 226 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। रोज शीर्षक कहानी में किसने पूछा तुम कुछ पढ़ती लिखती नहीं? जी हाँ तो किसने पूछा था? जी हाँ तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ नहीं लेखक ने हो जाएगा। चलिए तो अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 227 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। नकलची शब्द में प्रत्यय है। जी हाँ तो कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन D correct हो जाएगा, जी हाँ नहीं ची हो जाएगा। चलिए तो देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 228 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। महिमा शब्द में प्रत्यय है। जी हाँ तो महिमा शब्द में कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं ईमा हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 229 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। एक लेख और एक पत्र में भगत सिंह ने किसको पत्र लिखा था? जी हाँ तो किसको पत्र लिखा था? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ सुखदेव को लिखा था। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 230 क्या बोला जा रहा है। रात शब्द है। जी हाँ तो रात कैसा शब्द है? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ नहीं तद्भव शब्द है। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 231 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। शंख शब्द है। जी हाँ कैसा शब्द है? तो 231 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं तत्सम शब्द है। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 232 क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए।
सरिया मन ताल का जल कैसा है? जी हाँ तो सरिया मान ताल का जल कैसा है? यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं स्थिर हो जाएगा। चलिए तो देख लीजिए next question question two hundred thirty three क्या बोला जा रहा है? देखिए राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सिपाही की माँ एकांकी की कथा वस्तु है। जी हाँ तो कौन कथा वस्तु है? तो भाई टू हंड्रेड थर्टी थ्री में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं निध्यम यानी निम्न मध्यम वर्ग की। चलिए अब देख लेंगे next question question two hundred thirty four क्या बोला जा रहा है? जायसी का जन्म स्थान है। जी हाँ तो जायसी का जन्म स्थान कहाँ है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं जायस कब्र अमेठी हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन two hundred thirty five क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइटर से बताइए। आकाश पाताल एक करना मुहावरे का अर्थ है। जी हाँ तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, यानी कठिन परिश्रम करना। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन two hundred thirty six क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। मुट्ठी में करना मुहावरे का अर्थ है। जी हाँ तो मुट्ठी में करना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं वश में करना। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन two hundred thirty seven क्या बोला जा रहा है? रामती गो खरिकनी में बछड़ा हित पाई, यह पंक्ति की शीर्षक कविता से है। जी हाँ तो कौन सी कविता से है? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं सूरदास के पद से है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है question two hundred thirty eight क्या बोला जा रहा है? नाभादास जी किस धारा के संत थे? जी हाँ तो कौन सी धारा के संत थे? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं वैष्णव दर्शन के। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है question two hundred thirty nine क्या बोला जा रहा है? देखिए राइट आंसर बताइए। छत्रसाल दशक के कितने छंदों में महाराजा छत्रसाल की वीरता का यशोगान किया गया है? जी हाँ तो कितने यानी कितने छंदों में किया गया है? तो यहाँ पे right answer option number D बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ यानी दस छंदों में हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन टू हंड्रेड फोर्टी क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। इतने पास अपने शीर्षक संकलन किस कवि के द्वारा लिखा गया है? जी हाँ तो कौन सी कवि के द्वारा लिखा गया है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं शमशेर बहादुर सिंह हो जाएगा। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन टू हंड्रेड फोर्टी one क्या बोला जा रहा है? घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ है। जी हाँ तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं हार मानना। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन टू हंड्रेड फोर्टी टू क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। तुलसीदास के दीक्षा गुरु थे। जी हाँ तो तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं नरहरिदास हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए next question question two hundred forty three क्या बोला जा रहा है? खारा का विलोम है। जी हाँ तो खारा का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे हंड्रेड यानी टू हंड्रेड फोर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं खाला का मीठा हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question two hundred forty four क्या बोला जा रहा है? पंचवटी कौन सा समास है? जी हाँ तो पंचवटी कौन सा समास है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं द्विगु समास हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question question two hundred forty five क्या बोला जा रहा है?
समाज का विशेषण है जी हाँ समाज का विशेषण क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे 245 का ऑप्शन में भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं सामाजिक हो जाएगा। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 246 क्या बोला जाए देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा करेक्ट होगा। अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का अर्थ है जी हाँ तो इस मुहावरे का अर्थ क्या है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं अपना काम निकालना। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 247 क्या बोला जा रहा है? जिसने गुरु से दीक्षा ली हो एक शब्द में कहा जाता है जी हाँ तो क्या कहा जाता है? यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं दीक्षित। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 248 क्या बोला जा रहा है? उसने कहा था कहानी के नायक है जी हाँ तो कौन कहानी के नायक है उसने कहा था का? तो यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं लहना सिंह हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 249 जी हाँ तो क्या बोला जाए 49 में? राइट आंसर बताइए, हाथ पैर कौन सा समास है? जी हाँ तो हाथ पैर कौन सा समास है? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं द्वंद्व समास हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 250 क्या बोला जा रहा है? तुलसीदास किस काल के कवि है? जी हाँ तो कौन सी काल के कवि है तुलसीदास? तो यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं भक्ति काल के कवि है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 251 क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। संयोगिता स्वयंवर रचना है जी हाँ तो किसकी रचना है संयोगिता स्वयंवर? तो यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा जी हाँ नहीं श्रीनिवास दास की। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 252 क्या बोला जा रहा है देखिए राइट आंसर बताइए। सूबेदार हजारा सिंह के लड़के का नाम था जी हाँ तो क्या नाम था? यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं बोधा सिंह था। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 253 क्या बोला जा रहा है? किसने कहा था अभी ना जाने कितने मीलों इस देश की जनता को जाना है? जी हाँ तो किसने कहा था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ नहीं जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 254 क्या बोला जा रहा है? संस्कृति के चार अध्याय किसकी कृति है? जी हाँ तो किसकी कृति है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं रामधारी सिंह दिनकर की ये कृति है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 255 क्या बोला जा रहा है? कौन सी पुस्तक आगे की है? जी हाँ तो कौन सी पुस्तक है जो आगे जी की है? यहाँ पे right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं हरी घास पर क्षण भर हो जाएगा। चलिए तो अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 256 क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। प्रताप के संस्थापक संपादक कौन थे? जी हाँ तो कौन थे प्रताप के संस्थापक संपादक? तो यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं गणेश शंकर विद्यार्थी। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 257 क्या बोला जा रहा है? गांधी जी चंपारण में कब गए? जी कब आए थे? यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा जी नहीं अप्रैल 1917 में। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 258 क्या बोला जा रहा है? सिपाही की माँ एकांकी के अनुसार लड़ाई कहाँ हो रही है? जी हाँ तो कहाँ पे हो रही है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ बर्मा में हो रही है। चलिए अब क्वेश्चन 59 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की नहीं है? तो कौन सी पुस्तक नहीं है नामवर सिंह की? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ नहीं तिरिच हो जाएगा।
चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 260 क्या बोला जा रहा है, दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र के लेखक है। जी हाँ, तो कौन इसके लेखक है? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं ओम प्रकाश वाल्मीकि हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 261 क्या बोला जा रहा है, कौन सी रचना मलयज की है? जी हाँ, तो कौन सी रचना है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, नहीं कविता के साक्षात्कार हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 262 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। कहानीकार तिरिस की लाश को जलाने जंगल में किसके साथ गया था? जी हाँ, तो किसके साथ गया था? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जी हाँ, नहीं थानों के साथ गया था। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 263 क्या बोला जा रहा है, जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम था। जी हाँ, तो जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या था? तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Very good, option number B हो जाएगा, जी हाँ, नहीं कृष्णमूर्ति हो जाएगा। चलिए तो अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 264 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। मलिक मोहम्मद जायसी किस परंपरा के कवि है? जी हाँ, तो कौन सी परंपरा के कवि है? तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Very good, option number C correct हो जाएगा, जी हाँ, प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 265 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए। सूरदास किस मार्ग में दीक्षित हुए? जी हाँ, कौन सी मार्ग में दीक्षित हुए? तो यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, जी हाँ, पुष्टि मार्ग में। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 266 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तुलसीदास के शिक्षा गुरु थे। जी हाँ, तो तुलसीदास के शिक्षा गुरु कौन थे? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, नर हरिदास हो जाएगा। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 267 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। सबके हित का वचन कौन कहता है? जी हाँ, तो कौन कहता है पाठ के अनुसार? तो यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं कबीर कहता है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 268 क्या बोला जा रहा है, छत्रसाल दशक में छंद है। जी हाँ, तो कितने छंद हैं? यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, जी हाँ, नहीं 10 छंद है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 269 क्या बोला है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। इनमें से कौन सी पुस्तक प्रसाद जी की नहीं है? जी हाँ, तो कौन सी पुस्तक नहीं है? तो यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं शिवाजी का महत्व है। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 270 क्या बोला जा रहा है, सुभद्रा कुमारी चौहान के पिता का नाम क्या था? जी हाँ, तो क्या था इनके पिता का नाम? तो यहाँ पे right answer option number C हो जाएगा, नहीं ठाकुर रामनाथ सिंह हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 271 क्या बोला जा रहा है, कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है? जी हाँ, तो कौन सी कृति है? तो यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं काल तुझसे होड़ है मेरी। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 272 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए। गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म कब हुआ था? जी हाँ, तो कब हुआ था? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं तेरह नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी को। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 273 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। गणेश किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ, कौन सी संधि का उदाहरण है? यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं गुण संधि का। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 274 क्या बोला जा रहा है, इत्यादि का संधि विच्छेद करें। जी हाँ, इत्यादि का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं इति जोड़ आदि हो जाएगा।
चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 275 क्या बोला जा रहा है? पर्यावरण किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ तो कौन सी संधि का उदाहरण है पर्यावरण? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं यन संधि का हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 276 जी हाँ तो क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। मनोरंजन किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ कौन सी संधि का उदाहरण है मनोरंजन? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नहीं विसर्ग संधि संधि का। चलिए अब क्वेश्चन देख लीजिए 277 क्या बोला जा रहा है? चौराहा में समास है। जी हाँ चौराहा है कौन सा समास है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नहीं द्विगु समास है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 278 क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताइए। रात दिन शब्द किस समास का उदाहरण है? जी हाँ कौन सी समास का उदाहरण है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी द्वंद्व समास का उदाहरण है। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 279 क्या बोला जा रहा है? रसगुल्ला में कौन सा समास है? जी हाँ तो कौन सा समास है रसगुल्ला में? ऑप्शन नंबर ए तत्पुरुष समास बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए क्वेश्चन 280 क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से किस शब्द में समास और संधि होता है? जी हाँ तो कौन से कौन से शब्द में होता है? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा जी हाँ जलोष्मा में। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 281 क्या बोला जा रहा है? नौकर का विलोम है। जी हाँ तो नौकर का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे हंड्रेड टू हंड्रेड एट्टी वन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ नौकर का अधिकारी हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 282 क्या बोला जा रहा है? सकाम का विलोम है। जी हाँ तो सकाम का विलोम क्या है? तो यहाँ पे 282 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं निष्काम हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 283 क्या बोला जा रहा है? अनंत का विलोम है। जी हाँ तो अनंत का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ से राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं अनंत का क्या हो जाएगा? सीमित हो जाएगा। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 284 क्या बोला जा रहा है? उर्वरा का विलोम है। जी हाँ उर्वरा का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं ऊसर हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 285 क्या बोला जा रहा है? घबराहट में कौन सा प्रत्यय है? जी हाँ कौन सा प्रत्यय है घबराहट में? यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं आहट हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 286 क्या बोला जा रहा है? किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? जी हाँ कौन से शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, यानी लावा हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 287 क्या बोला जा रहा है? कनिष्ठ में कौन सा प्रत्यय है? जी हाँ तो कनिष्ठ में कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं इष्ट हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 288 क्या बोला जा रहा है? कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? जी हाँ तो कौन से शब्दों के साथ जुड़ते हैं? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ नहीं क्रिया के साथ जुड़ते हैं। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 289 क्या बोला जा रहा है? पवन का पर्यायवाची नहीं है। जी हाँ कौन सा पवन का पर्यायवाची नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए यानी अनल बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 290 क्या बोला जा रहा है? हवा का पर्यायवाची नहीं है। जी हाँ कौन यहाँ पे हवा का पर्यायवाची नहीं है? यहाँ पे आपको बताने हैं। यहाँ पे 90 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, सलील क्या है, ये पर्यायवाची हवा का नहीं है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 291 क्या बोला जा रहा है, उल्टी गंगा बहाना मुहावरा का क्या अर्थ होगा। जी हाँ, इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा, यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, यानी परंपराओं के विपरीत कार्य करना हो जाएगा। चलिए तो देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 292 क्या बोला जा रहा है, आंखें दिखाना मुहावरे का सही प्रयोग हुआ है। जी हाँ, तो किसमें हुआ है, यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं श्याम साहूकार को आंख दिखाता है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 293 क्या बोला जा रहा है, कांटा बोना मुहावरा का क्या अर्थ होगा। जी हाँ, तो इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा, तो यहाँ पे right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, हानि पहुंचाना हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 294। जी हाँ, तो क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए, चार चांद लगाना का अर्थ है। जी हाँ, तो क्या हो जाएगा इसका अर्थ, तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नहीं सुंदरता बढ़ जाना। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 295 क्या बोला जा रहा है, कमल का पर्यायवाची है। जी हाँ, तो कमल का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, जी हाँ, जलज हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 296 क्या बोला जा रहा है, अनंत का पर्यायवाची है। जी हाँ, तो अनंत का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, शेषनाग हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 297 क्या बोला जा रहा है, उपसर्ग का प्रयोग होता है। जी हाँ, तो उपसर्ग का प्रयोग किसमें होता है, तो यहाँ पे आपको राइट आंसर बताने हैं। तो यहाँ पे 297 में राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जी हाँ, शब्द के शब्द के प्रारंभ में होता है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 298 क्या बोला जा रहा है, प्रख्यात में कौन सा उपसर्ग है। जी हाँ, कौन सा उपसर्ग है प्रख्यात में, यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं पर हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 299 क्या बोला जा रहा है, बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग है। जी हाँ, कौन सा प्रयुक्त उपसर्ग है बेइंसाफी में, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जी हाँ, बे हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 300 देख लेंगे क्या बोला जा रहा है, प्रतिकूल में कौन सा उपसर्ग है। जी हाँ, तो कौन सा उपसर्ग है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, प्रति हो जाएगा। जी हाँ, तो हम लोगों ने 300 क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया। अभी हम लोग यहाँ पे टोटल 500 क्वेश्चन कवर करेंगे और इसी क्लास में करेंगे। जी हाँ, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया कि आपको 500 क्वेश्चन कराऊंगा, तो मैं आज ही की क्लास में कवर कराऊंगा, चाहे आवाज़ कुछ भी हो जाए। जी हाँ, थोड़ी सी आवाज़ फंस चुकी है लेकिन कोई बात नहीं, फिर भी मैं आपको इसी क्लास में 500 क्वेश्चन कवर कराऊंगा। तो आप लोग भी दिल थाम के क्लास क्लास तक बने रहिएगा। अभी तक आपने क्लास को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिए और अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना है ताकि आपका फ्रेंड भी इस क्लास का बेनिफिट उठा पाए और अच्छे मार्क्स लेके आ पाए। तो चलते हैं फिलहाल हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 301 की ओर, और आप लोग साथ साथ में इसी तरह आंसर बताते चलेगा जिस तरह आप लोग आंसर बता रहे हैं। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 301 भी स्क्रीन पे आ चुका है। क्या बोला जा रहा है, हिंदी साहित्य का सूर्य किसे कहा जाता है। जी हाँ, किसको कहा जाता है, यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, वेरी गुड, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सूरदास को कहा जाता है।
चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड टू क्या बोला जा रहा है, संध्या का विलोम है। जी हाँ, संध्या का विलोम क्या हो जाएगा, यहाँ पे right answer option number B हो जाएगा, नहीं प्रातः हो जाएगा। चलिए तो आप देख लेंगे next question, question three hundred three. जी हाँ, तो क्या बोला जा रहा है, आदान का विपरीतार्थक है। जी हाँ, आदान का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं प्रदान हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री हंड्रेड फोर क्या बोला जा रहा है, आंसू शब्द है। जी हाँ, तो आंसू कौन सा शब्द है, यहाँ पे right answer option number B हो जाएगा, नहीं तद्भव शब्द है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड फाइव क्या बोला जा रहा है, बीजक के रचयिता कौन है। जी हाँ, तो बीजक के रचयिता कौन है, ऑप्शन नंबर बी यानी कबीरदास बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड सिक्स क्या बोला जा रहा है, देखिए और एड्रेस बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। गोद में सोने वाला कहलाता है। जी हाँ, तो गोद में सोने वाला क्या कहलाता है, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जी हाँ अंकशाही कहलाता है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड सेवन क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी कहलाता है। जी हाँ, तो क्या कहलाता है, तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी अंतेवासी कहलाता है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री हंड्रेड एट क्या बोला जा रहा है, थ्री हंड्रेड एट में राइट आंसर बताइए। भूषण की कविता में कौन सा रस पाया जाता है। जी हाँ, तो कौन सा रस पाया जाता है, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जी हाँ वीर रस पाया जाता है। चलिए आप क्वेश्चन थ्री हंड्रेड नाइन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, अनल शब्द का पर्यायवाची होगा। जी हाँ, अनल शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ आग हो जाएगा। अगर मिस्टेक से कोई सा भी आंसर अगर मैं गलत बता देता हूँ तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि सर यहाँ पे मिस्टेक हो चुका है, क्योंकि लंबी क्लास है, मिस्टेक हो सकता है बीच में, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और टेलीग्राम में भी आप बता सकते हैं, वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। चलिए फिलहाल क्वेश्चन नंबर थ्री हंड्रेड टेन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची होगा। जी हाँ, आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी यानी चिरंजीव बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड इलेवन क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइटर से बताइए कौन सा करेक्ट होगा। मैं असहाय विवश बैठी ही रही, उड़ गया छौना मेरा, यह पंक्ति की शीर्षक कविता से है। जी हाँ, तो कौन सी शीर्षक कविता से है, यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, जी हाँ पुत्र वियोग से है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड ट्वेल्व क्या बोला जा रहा है, वाक्य के आवश्यक अंग है। जी हाँ, तो वाक्य के कितने आवश्यक अंग है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ दो है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन थ्री हंड्रेड थर्टीन क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए। बातचीत शीर्षक निबंध के अनुसार जो कुछ मवाद या धुआं जमा रहता है वह भाप बनकर निकल पड़ता है। जी हाँ, कैसे, यहाँ पे आपको बताने हैं, तो right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ बातचीत के जरिए हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन थ्री हंड्रेड फोर्टीन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, शिवालय शब्द कौन समास है। जी हाँ, तो शिवालय शब्द कौन सा समास है, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, वेरी गुड यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तत्पुरुष समास है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड फिफ्टीन क्या बोला जा रहा है, तीर्थ यात्रा शब्द कौन समास है। जी हाँ, तीर्थ यात्रा शब्द कौन सा समास है, यहाँ पे थ्री हंड्रेड फिफ्टीन में right answer option number C correct हो जाएगा, जी हाँ तत्पुरुष समास है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड सिक्सटीन क्या बोला जा रहा है, मालती किस कहानी की पात्रा है। जी हाँ, कौन सी कहानी की पात्र है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नहीं रोज की प्रार्थना है। चलिए अब देख लेंगे next question, question three hundred seventeen क्या बोला जा रहा है? अंकुरित शब्द में पढ़ते हैं। जी हाँ, अंकुरित शब्द में कौन सा पढ़ते हैं? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जी हाँ, नहीं इत हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड एटीन क्या बोला जा रहा है? हास्यास्पद शब्द में पढ़ते हैं। जी हाँ, तो कौन सा पढ़ते हैं हास्यास्पद? हास्यास्पद शब्द में यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ, आस्पद हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड नाइनटीन क्या बोला जा रहा है? ओ सदा नीरा शीर्षक पाठ किस विद्या के अंतर्गत आता है? जी हाँ, कौन सी विद्या के अंतर्गत आता है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जी हाँ, निबंध के अंदर आता है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी क्या बोला जा रहा है? रोटी मत खाओ क्योंकि वह जली है, कौन सर्वनाम है? जी हाँ, तो ये कौन सा सर्वनाम है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, कौन सा सर्वनाम है ये? निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, question two hundred three hundred twenty one. जी हाँ, तो क्या बोला जा रहा है? वह कौन है जो परा रो रहा है, किस सर्वनाम का उदाहरण है? जी हाँ, ये कौन से सर्वनाम का उदाहरण है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ये संबंधवाचक सर्वनाम। चलिए आप देख लीजिए next question, question three hundred twenty two क्या बोला जा रहा है? देखिए वो राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। वंशधरा भोगी मानव और धर्माध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, यह पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? जी हाँ, तो किसके द्वारा लिखी गई है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, question two hundred three hundred twenty three क्या बोला जा रहा है? मोहन राकेश के बचपन का क्या नाम था? जी हाँ, क्या उनके बचपन का नाम था? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जी हाँ, मदन मोहन मुगलानी हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर क्या बोला जा रहा है? वो सदानीरा शीर्षक निबंध में वर्णित मन कैसे ताल है? जी हाँ, तो मन कैसे ताल है, यहाँ पे twenty four three hundred twenty four में राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ, रे और विशाल हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव क्या बोला जा रहा है? देखिए राइट आंसर बताइए। अब तक वह सो गया होगा वाक्य है। जी हाँ, तो कैसा वाक्य है? यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, ये कैसा वाक्य है? ये संदेशवाचक वाक्य है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। जी हाँ, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स क्या बोला जा रहा है? चित्ररेखा किस कवि की रचना है? जी हाँ, तो कौन से कवि की रचना है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। जी हाँ, मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है। चलिए अब देख लीजिए next question, question three hundred twenty seven क्या बोला जा रहा है? हिंदी साहित्य में गजानन माधव मुक्तिबोध का उदय कैसे कवि के रूप में हुआ है? जी हाँ, तो कैसे कवि के रूप में हुआ है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। जी हाँ, प्रयोगवादी कवि के रूप में हुआ है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, question two hundred three hundred twenty eight. जी हाँ, तो क्या बोला जा रहा है? हाथ का मैल होना मुहावरे का अर्थ है। जी हाँ, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जी हाँ, तुच्छ होना हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी नाइन क्या बोला जा रहा है? तूती बोलना मुहावरे का अर्थ है। जी हाँ, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी यानी धाक जमना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन थ्री हंड्रेड थर्टी क्या बोला जा रहा है? ज्ञानेंद्र पति बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित होकर किस पद पर पदस्थापित हुए थे? जी हाँ, कौन सी पद पर पदस्थापित हुए थे? यहाँ पे आपको राइट आंसर बताने हैं। तो 330 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, कारा अधीक्षक राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 331। जी हाँ, तो क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। आपको क्या चाहिए वाक्य है। जी हाँ, ये कैसा वाक्य है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जी हाँ, ये प्रश्नवाचक वाक्य है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 332 क्या बोला जा रहा है? आपकी यात्रा मंगलमय हो वाक्य है। जी हाँ, तो ये कौन सा वाक्य है? यहाँ पे right answer option number B हो जाएगा। जी हाँ, ये इच्छावाचक वाक्य है। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 333 क्या बोला जा रहा है? किनका लेखन विकसित या विकासशील दुनिया तथा अविकसित अफ्रीका के बीच की दूरी दिखाता है? जी हाँ, तो किनका लेखन है? यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं लोपेज हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 334 क्या बोला जा रहा है? अदरक शब्द है। जी हाँ, तो अदरक कैसा शब्द है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जी हाँ, ये पुल्लिंग शब्द है। चलिए देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 35 क्या बोला जा रहा है? गुस्सा शब्द है। जी हाँ, गुस्सा कैसा शब्द है? यहाँ पे 35 में राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जी हाँ, पुल्लिंग शब्द है। चलिए देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 336 क्या बोला जा रहा है? नीरस का संधि विच्छेद है। जी हाँ, तो नीरस का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी यानी नहीं जो रस बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 337 क्या बोला जा रहा है? कहानी विद्या को आधुनिक रूप देने में किनका स्मरणीय योगदान है? जी हाँ, तो किनका है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, नहीं मोपासा हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 338 क्या बोला जा रहा है? संसार शब्द कौन संज्ञा है? जी हाँ, तो कौन सा संज्ञा है संसार शब्द? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 339 क्या बोला जा रहा है? अंतोन चेखव की कहानी है। जी हाँ, अंतोन चेखव की कौन सी कहानी है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, नहीं लड़की की मौत हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 340 क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। गीदड़ भभकी देना मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ, इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। जी हाँ, झूठा डर दिखाना हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 341 क्या बोला जा रहा है? विद्यालय का संधि विच्छेद है। जी हाँ, विद्यालय का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? 341 में right answer option number B correct हो जाएगा। जी हाँ, विद्याजुर आलय हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन 342 क्या बोला जा रहा है? आपे से बाहर होना मुहावरे का अर्थ है। जी हाँ, इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बहुत क्रोधित होना। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 343 क्या बोला जा रहा है? गाँव का घर शीर्षक कविता किस कविता संग्रह से ली गई है? जी हाँ, तो कौन सी कविता संग्रह से ली गई है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, संशयात्मा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 344 क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए।
सूर सागर के कवि है जी हाँ तो सूर सागर के कवि कौन है? ऑप्शन नंबर बी यानी सूरदास बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred forty five क्या बोला जा रहा है? सिपाही की माँ कहानी के कहानीकार है जी हाँ कौन इसके कहानीकार है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मोहन राकेश हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred forty six क्या बोला जा रहा है? वैद्य का विलोम है जी हाँ तो वैद्य का विलोम क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं अवैद्य हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे next question question three hundred forty seven क्या बोला जा रहा है? नयन का संधि विच्छेद है जी हाँ तो नयन का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं नेज और अन्न हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे next question question three hundred forty eight क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइटर से बताने की कोशिश कीजिए कौन सा करेक्ट होगा। बातचीत शीर्षक के निबंधकार है जी हाँ तो कौन बातचीत शीर्षक के निबंधकार है? यहाँ पे right option number B correct हो जाएगा, बालकृष्ण भट्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred forty nine दिखा तो क्या बोला जा रहा है? देखिए राइटर से बताइए कौन सा करेक्ट होगा। आनंदित में कौन सा प्रत्यय है जी हाँ तो कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे right option number B correct हो जाएगा जी हाँ इत हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred fifty क्या बोला जा रहा है? अक्ल का अंधा मुहावरे का अर्थ है जी हाँ इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे right option number B correct हो जाएगा जी हाँ मूर्ख होना हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred fifty one क्या बोला जा रहा है? कौन सी रचना बालकृष्ण भट्ट की नहीं है जी हाँ कौन सी रचना नहीं है? यहाँ पे राइट ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ परीक्षा गुरु ये बालकृष्ण भट्ट की नहीं है। चलिए अब देख लीजिए next question question number fifty two क्या बोला जा रहा है? राइटर से बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। भारतीय सिपाहियों का किसके साथ संघर्ष हुआ था? जी हाँ किसके साथ संघर्ष हुआ था? यहाँ पे राइट ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दिखाने जर्मनों के साथ हुआ था। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड फिफ्टी थ्री जी हाँ क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइटर से बताने की कोशिश कीजिए कौन सा करेक्ट होगा। किस अस्पताल में दिनकर का निधन हुआ था? जी हाँ तो कौन से अस्पताल में हुआ था? यहाँ पे राइट ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दिखाने Willingdon nursing home right answer हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड फिफ्टी फोर क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था? जी हाँ कौन सी कृति पर हुआ था? यहाँ पे राइट ऑप्शन बी हो जाएगा जी हाँ उर्वशी हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री हंड्रेड फिफ्टी फाइव क्या बोला जा रहा है? कौन सी रचना आगे की नहीं है? जी हाँ तो कौन सी रचना आगे की नहीं है? यहाँ पे राइट ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जी हाँ त्रिच हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड फिफ्टी सिक्स क्या बोला जा रहा है? कौन सा निबंध भगत सिंह का लिखा हुआ नहीं है? जी हाँ तो कौन सा लिखा हुआ नहीं है भगत सिंह का? यहाँ पे राइट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जी हाँ क्या हो जाएगा? नवरात्र हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड फिफ्टी सेवन क्या बोला जा रहा है? तीन कठिया प्रथा का संबंध है जी हाँ तीन कठिया प्रथा का संबंध किससे है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जी हाँ नील से है। चलिए अब देख लेंगे next question question three hundred fifty eight क्या बोला जा रहा है? निम्नलिखित में कौन बिस्नी की पड़ोसन थी? जी हाँ तो कौन बिस्नी की पड़ोसन है? यहाँ पे राइट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जी हाँ कुंती हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred fifty nine क्या बोला जा रहा है? देखिए राइट से बताइए कौन सा करेक्ट होगा। कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की है? जी हाँ तो कौन सी पुस्तक है? यहाँ पे right option number B correct हो जाएगा नहीं पृथ्वीराज रासो हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री हंड्रेड सिक्सटी क्या बोला जा रहा है? देखिए राइट से बताइए कौन सा करेक्ट होगा।
जूठन क्या है? जी हाँ तो जूठन क्या है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जी हाँ एक आत्मकथा है। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred sixty one क्या बोला जा रहा है? मलयज का मूल नाम था जी हाँ तो मलयज का मूल नाम क्या था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जानी है, भरत जी श्रीवास्तव था। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred sixty two क्या बोला जा रहा है? त्रिश पाठ में पिताजी की मृत्यु कैसे होती है? जी हाँ तो पिताजी की मृत्यु कैसे होती है? यहाँ पे right option number D correct हो जाएगा नहीं, मानसिक सदमे और अधिक रक्तस्राव से होती है। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर three hundred sixty three क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। The first and last freedom किसकी कृति है? जी हाँ तो किसकी कृति है the first and last freedom? तो यहाँ पे राइट आंसर आपको बताने हैं। यहाँ पे सिक्सटी थ्री में right answer option number C correct हो जाएगा जी हाँ जे कृष्ण मूर्ति की हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred sixty four क्या बोला जा रहा है? जायसी रचित पद्मावत की भाषा क्या है? जी हाँ तो पद्मावत की भाषा क्या है? यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं अवधि हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे next question question three hundred sixty five क्या बोला जाए, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। वल्लभाचार्य से मिलने से पूर्व सूर किस भाव के पद गाते थे? जी हाँ तो कौन सी भाव के गाते थे? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा जी हाँ दयनीय भाव के। चलिए अब देख लेंगे next question question number thirty three hundred sixty six क्या बोला जा रहा है? इनमें से कौन सी रचना तुलसी की है? जी हाँ तो कौन सी रचना है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जी हाँ विनय पत्रिका हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन three hundred sixty seven क्या बोला जा रहा है? काने का अर्थ होता है जी हाँ तो काने का अर्थ क्या होता है? यहाँ पे आपको राइट आंसर बताने हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ क्या हो जाएगा? विश्वास प्रतीस हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन three hundred sixty eight क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। शिवाजी के पुत्र का नाम था जी हाँ तो शिवाजी के पुत्र का क्या नाम था? यहाँ पे right right answer option number B हो जाएगा जी हाँ शाहू जी था। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred sixty nine क्या बोला जा रहा है? प्रसाद जी के पिता का नाम था जी हाँ तो प्रसाद जी के पिता का नाम क्या था? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा जी हाँ देवी प्रसाद साहू हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred seventy क्या बोला जा रहा है? सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ? जी हाँ तो कब जन्म हुआ था इनका? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नहीं सोलह अगस्त उन्नीस सौ चार ईस्वी को हुआ था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्वेश्चन थ्री हंड्रेड सेवेंटी one क्या बोला जा रहा है? कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की नहीं है? जी हाँ तो कौन सी कृति है? यहाँ पे right answer option number D हो जाएगा यानी भारत इतिहास और संस्कृति हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड सेवेंटी टू क्या बोला जा रहा है एड्रेस बताइए। कौन सी कृति रचना मुक्तिबोध की है? जी हाँ तो कौन सी कृति है यहाँ पे? तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड सेवेंटी टू में ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा नहीं, चाँद का मुंह टेढ़ा हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred seventy three क्या बोला जा रहा है? सरोज किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ तो कौन सी संधि का उदाहरण है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नहीं, विसर्ग संधि का। चलिए आप देख लीजिए next question question three hundred seventy four क्या बोला जा रहा है? महेश का संधि विच्छेद क्या होगा? जी हाँ तो महेश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, महाजोर ईश हो जाएगा।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन 375 क्या बोला जा रहा है, दिग्गज किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ, तो दिग्गज कौन सी संधि का उदाहरण है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, नहीं व्यंजन संधि का उदाहरण है। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 376 क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए। परमात्मा किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ, परमात्मा कौन सी संधि का उदाहरण है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ, दीर्घ संधि का उदाहरण है। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 377 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। नवग्रह शब्द किस समास का उदाहरण है? जी हाँ, तो कौन सी समास का उदाहरण है? तो यहाँ पे आपको राइट आंसर बताने हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, द्विगु समास का उदाहरण है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 378 क्या बोला जा रहा है, अधिकरण तत्पुरुष में। जी हाँ, तो अधिकरण तत्पुरुष में क्या होता है? तो यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, जी हाँ, दूसरा पद का क्या होता है, प्रधान होता है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 379 क्या बोला जा रहा है, चतुरातन शब्द किस समास का उदाहरण है? जी हाँ, तो कौन से समास का उदाहरण है? यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं बहुव्रीहि समास हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 380 क्या बोला जा रहा है, गर्भ शून्य शब्द में समास है। जी हाँ, तो कौन सा समास है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, नहीं करण तत्पुरुष समास है। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 381 क्या बोला जा रहा है, अनुकूल का विलोम है। जी हाँ, तो अनुकूल का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं प्रतिकूल हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 382। जी हाँ, तो क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए। श्री गणेश का विलोम है। जी हाँ, तो श्री गणेश का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, इति श्री हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 383 क्या बोला जा रहा है, अमूर्त का विलोम है। जी हाँ, तो अमूर्त का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, अमूर्त का क्या हो जाएगा, मूर्त हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन 384 क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। मानव का विलोम है। जी हाँ, तो मानव का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मानव का दानव हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 385 क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में कृत प्रत्यय होगा। जी हाँ, कौन सा कृत प्रत्यय होगा? यहाँ पे 385 में ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बचत हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86 क्या बोला जाए, 86 में राइट आंसर होती है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। इनमें से एक प्रत्यय नहीं है। जी हाँ, इनमें से एक प्रत्यय कौन सा नहीं है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नहीं अनु हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 387। जी हाँ, क्या बोला जाए देखिए राइट आंसर होती है कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में स्त्री का प्रत्यय होगा। जी हाँ, स्त्री का क्या प्रत्यय हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं याचिका हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88। जी हाँ, 388 में क्या बोला जा रहा है देखिए राइट आंसर बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रत्यय से बना है? जी हाँ, तो कौन सा शब्द है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, नहीं पीकदान हो जाएगा।
चलिए अब देख लीजिए next question question three eight three hundred eighty nine क्या बोला जा रहा है? वरीद, वारिद का पर्यायवाची है जी हाँ तो वारिद का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जी हाँ बादल हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question number three hundred ninety क्या बोला जा रहा है? पति का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा पति का पर्यायवाची नहीं है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जी हाँ भारवा हो जाएगा। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड नाइन्टी वन क्या बोला जा रहा है? अमीय का पर्यायवाची है जी हाँ तो अमीय का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा जी हाँ सुधा हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question three hundred ninety two क्या बोला जा रहा है? उड़न छू होना मुहावरा का क्या अर्थ होगा? जी हाँ इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं संकट देखकर भागना हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्वेश्चन थ्री हंड्रेड नाइन्टी थ्री क्या बोला जा रहा है? कन्नी काटना का अर्थ है जी हाँ तो कन्नी काटना का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नहीं दूर रहना। अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड नाइन्टी फोर क्या बोला जा रहा है? जी हाँ तो यहाँ पे आपको राइट आंसर बताने हैं क्या होगा, यानी काम काज में कोरा होना। जी हाँ तो ये काम काज में जो कोरा होना मुहावरा है तो इसका अर्थ क्या होगा, तो आपको यहाँ पे बताने हैं। जी हाँ यहाँ पे थ्री हंड्रेड नाइन्टी फोर में कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? वेरी गुड, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं कामना जानना राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड नाइन्टी फाइव क्या बोला जा रहा है? आरोग्य का पर्यायवाची नहीं है। जी हाँ तो कौन सा आरोग्य का पर्यायवाची नहीं है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं अरोगता हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री हंड्रेड नाइन्टी सिक्स क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। अतनु का पर्यायवाची है जी हाँ तो अतनु का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बसंत हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question question three hundred ninety seven क्या बोला जा रहा है? अनिल का पर्यायवाची है जी हाँ तो अनिल का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं पवन हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question question three hundred ninety eight जी हाँ तो क्या बोला जा रहा है? निर्वाह में कौन सा उपसर्ग है? तो कौन सा उपसर्ग है निर्वाह में? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जी हाँ नहीं निर हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question question three hundred ninety nine क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए। गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? जी हाँ कौन सा उपसर्ग होगा? यहाँ पे थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ नहीं आ हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड जी हाँ क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए। संकल्प में संकल्प में कौन सा उपसर्ग है? जी हाँ तो कौन सा उपसर्ग है संकल्प में? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जी हाँ नहीं सम हो जाएगा। जी हाँ तो हम लोगों ने यहाँ पे जो 400 क्वेश्चन है बिल्कुल कंप्लीट कर लिया है और अभी यहाँ पे हम लोगों का 100 क्वेश्चन बचा है। जी हाँ तो आज ही की क्लास में कंप्लीट करेंगे। तो अभी भी आपको बेसब्री से क्लास में लास्ट तक बने रहना है और अभी तक अगर आपने क्लास को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिए और अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना है। जी हाँ तो आपको क्लास क्लास तक अभी बने रहना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन फोर हंड्रेड वन। जी हाँ तो क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सत्संग में किनकी अभिरुचि थी? जी हाँ सत्संग में किनकी अभिरुचि थी? यहाँ पे राइट आंसर बताने हैं। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन में बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ सूरदास हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड टू क्या बोला जा रहा है? कठोर शब्द का विलोम होगा। जी हाँ तो कठोर शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे फोर हंड्रेड टू का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जी हाँ कठोर का क्या हो जाएगा? कोमल हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड थ्री क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए।
शेष शब्द का विलोम होगा जी हाँ तो शेष का क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ शेष का अवशेष हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड फोर क्या बोला जा रहा है? काशी में कितने वर्ष रहकर तुलसीदास विद्याधन किए थे? जी हाँ तो कितने वर्षों तक रहे थे उन्होंने? यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, देखिए पंद्रह वर्षों तक हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड फाइव क्या बोला जा रहा है? शिव का उपासक कहलाता है जी हाँ तो शिव का उपासक क्या कहलाता है? तो ऑप्शन में बी यानी शैव बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड सिक्स क्या बोला जा रहा है? जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है जी हाँ तो कौन सा जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है? यहाँ पे राइट से बताने हैं। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा जी हाँ कामा यानी हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड सेवन जी हाँ क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट से बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। दूषित शब्द का विलोम होगा जी हाँ तो दूषित का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ दूषित का स्वच्छ हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question four hundred eight क्या बोला जा रहा है? चीर विषाद विलीन मन की किस कविता की पंक्ति है? जी हाँ तो कौन सी कविता की पंक्ति है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नहीं, तुमुल कोलाहल कलह में। जी हाँ अगर आपको कोई सा भी क्वेश्चन में डाउट रहेगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, क्योंकि ये लंबी क्लास है, हो सकता है एक आदमी मिस्टेक हो सकता है तो आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। और आपको डाउट लगेगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन फोर हंड्रेड नाइन क्या बोला जा रहा है? घर शब्द का पर्यायवाची होगा। जी हाँ तो घर का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ घर का निकेतन हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question four hundred ten क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताइए, विराग विराम का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? जी हाँ तो विराम का शाब्दिक अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ ठहराव हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड एलेवन क्या बोला जा रहा है? उसने कहा था कहानी के कहानीकार कौन है? जी हाँ इस कहानी के कहानीकार कौन है? यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ जगदीश यानी चंद्र शर्मा गुलेरी हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड ट्वेल्व क्या बोला जा रहा है? पढ़ने वाला शब्द में प्रत्यय है। जी हाँ पढ़ने वाला शब्द में कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जी हाँ वाला हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question four hundred thirteen क्या बोला जा रहा है? कौरव शब्द में प्रत्यय है। जी हाँ कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, जी हाँ रब हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question question number four hundred fourteen क्या बोला जा रहा है? दल विहीन लोकतंत्र किसके मूल उद्देश्यों में है? जी हाँ किसके मूल उद्देश्यों में है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जी हाँ मार्क्सवाद तथा लेनिनवाद हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए क्वेश्चन फोर हंड्रेड फिफ्टीन क्या बोला जा रहा है? पवन, पवन शब्द का संधि विच्छेद है। जी हाँ तो पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, यानी पोजर अन हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड सिक्सटीन क्या बोला जा रहा है? उद्योग शब्द का संधि विच्छेद है। जी हाँ उद्योग शब्द का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी उतजोड़ योग हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड सेवेंटी जी हाँ तो क्या बोला जा रहा है? देखिए राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्न में से किस कहानी में गैंग्रीन का उल्लेख, हाँ तो कौन सी कहानी में है? तो यहाँ पे राइट आंसर बताने हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ रोज हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड एटीन क्या बोला जा रहा है? देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा करेक्ट होगा। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, कारक है। जी हाँ तो कौन सा कारक है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ करण कारक हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड नाइनटीन क्या बोला जा रहा है? आनंदमय शब्द कौन समास है? जी हाँ तो कौन सा समास है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ तत्पुरुष समास है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड ट्वेंटी क्या बोला जा रहा है? गांधी जी की झोपड़ी को डैश ने जला दिया था। जी हाँ किसने जला दिया था? यहाँ पे right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ एमन साहब के कर्मचारियों ने जला दिया था। चलिए आप देख लीजिए next question question two hundred twenty one क्या बोला जा रहा है? मुझे भी छात्रवृत्ति मिलती थी, सर्वनाम है। जी हाँ तो कौन सा सर्वनाम है? यहाँ पे right answer option number A बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड ट्वेंटी टू क्या बोला जा रहा है? उपकार शब्द में उपसर्ग है। जी हाँ तो कौन सा उपसर्ग है? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं उप बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन 423 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। सिपाही की माँ एकांकी के लेखक कौन है? जी हाँ कौन इसके लेखक है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ नहीं मोहन राकेश हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड फोर्टी ट्वेंटी फोर क्या बोला जा रहा है? गंडक नदी का जल सदियों से, जी हाँ क्या है यहाँ पे बताने हैं आपको, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं चंचल रहा है। चलिए आप देख लीजिए next question question number four hundred twenty five क्या बोला जा रहा है? सच्चिदानंद का संधि विच्छेद है। जी हाँ तो सच्चिदानंद का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? यहाँ पे four hundred twenty five right answer option number D बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ सत जोड़ चित जोड़ आनंद हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्वेश्चन फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स क्या बोला जा रहा है? लीडबेटर के नज़र में जे कृष्णमूर्ति क्या थे? जी हाँ जे कृष्णमूर्ति क्या थे उनकी नज़र में? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नहीं विश्व शिक्षक। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड ट्वेंटी सेवन क्या बोला जा रहा है? घाट घाट का पानी पीना मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बहुत अनुभवी होना। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्वेश्चन फोर हंड्रेड ट्वेंटी एट क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। अशोक वाजपेयी का मूल निवास स्थान कहाँ है? जी हाँ इनका मूल निवास स्थान कहाँ है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, नहीं सागर मध्य प्रदेश हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्वेश्चन फोर हंड्रेड ट्वेंटी नाइन क्या बोला जा रहा है? ज्ञानेंद्र पति ने कौन सी कविता लिखी है? जी हाँ कौन सी कविता लिखी है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। जी हाँ गाँव का घर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड थर्टी क्या बोला जा रहा है? गला छूटना मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ तो गला छूटना मुहावरा का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ पिंड छूटना हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड थर्टी वन क्या बोला जा रहा है? माथा ठनकना मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ तो माथा ठनकना मुहावरा का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन में कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जी हाँ अनिष्ट की आशंका होना। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड थर्टी टू क्या बोला जा रहा है? देखिए राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। मोपासा कहाँ के थे? जी हाँ तो मोपासा कहाँ के थे? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ फ्रांस के थे। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड थर्टी थ्री क्या बोला जा रहा है? दिवाली शब्द संज्ञा है। जी हाँ तो कौन सा संज्ञा है? यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं व्यक्तिवाचक संज्ञा है। चलिए तो आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड थर्टी फोर क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है? पेशगी के लेखक है। जी हाँ पेशगी के लेखक कौन है?
तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जी हाँ हेनरी लोपेज हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन फोर हंड्रेड थर्टी फाइव क्या बोला जा रहा है, अर्थ के आधार पर वाक्य के मुख्यतः कितने भाग है? जी हाँ तो कितने भाग है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ आठ भाग है। चलिए अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड थर्टी सिक्स क्या बोला जा रहा है, वह घर नहीं जाएगा वाक्य है। जी हाँ तो कौन सा वाक्य है, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जी हाँ निषेधवाचक वाक्य है। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred thirty seven क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए। चेखव एक अतुलनीय कलाकार है, ऐसा किसने कहा? जी हाँ तो ऐसा किसने कहा, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी लेव तेल्स्तोय बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred thirty eight क्या बोला जा रहा है, अनुभव शब्द है। जी हाँ तो अनुभव कौन सा शब्द है, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा नहीं पुल्लिंग शब्द है। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred thirty nine क्या बोला जा रहा है, मनोविनोद शब्द कौन लिंग है? जी हाँ तो कौन सा लिंग है, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नहीं पुल्लिंग है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड फोर्टी क्या बोला जा रहा है, एक गिलास पानी लाओ वाक्य है। जी हाँ ये एक ऐसा वाक्य है, तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ आज्ञावाचक वाक्य हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर हंड्रेड फोर्टी वन क्या बोला जा रहा है, अर्धनारीश्वर का किस विद्या से संबंध है? जी हाँ कौन सी विद्या से संबंध है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं निबंध हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड फोर्टी टू क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। रविंद्र का संधि विच्छेद है। जी हाँ तो रविंद्र का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं रविंद्र इंद्र हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred forty three क्या बोला जा रहा है, जानने की इच्छा रखने वाले को कहते हैं। जी हाँ क्या कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी यानी जिज्ञासु बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड फोर्टी फोर क्या बोला जा रहा है, जयशंकर प्रसाद किस वाद से संबंधित रचनाकार है? जी हाँ कौन सी वाद से, यहाँ पे right answer option number A correct हो जाएगा, जी हाँ छायावाद। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड फोर्टी फाइव क्या बोला जा रहा है, कवितावली की रचनाकार है। जी हाँ कवितावली के रचनाकार कौन है, ऑप्शन नंबर बी यानी तुलसीदास बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड फोर्टी सिक्स क्या बोला जा रहा है, जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो, जी हाँ उसको क्या बोलेंगे, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जी हाँ विधुर बोलेंगे। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड फोर्टी सेवन क्या बोला जा रहा है, देखिए राइट आंसर बताइए, चिड़ी मार कौन सा समास है? जी हाँ कौन सा समास है चिड़ी मार, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं तत्पुरुष समास। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड फोर्टी एट क्या बोला जा रहा है, साहित्य लहरी किन की रचना है? जी हाँ ये किन की रचना है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ सूरदास की रचना है। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred forty nine क्या बोला जा रहा है, प्रगति और समाज किन की रचना है? जी हाँ तो किन की रचना है ये, right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं नामवर सिंह की है। चलिए अब देख लीजिए next question, question number four hundred fifty क्या बोला जा रहा है, एक लेख और एक पत्र के लेखक है। जी हाँ कौन इसके लेखक है, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जी हाँ भगत सिंह हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन फिफ्टी वन, जी हाँ फोर हंड्रेड फिफ्टी वन में क्या बोला जा रहा है, उसने कहा था शीर्षक का कहानीकार कौन है? जी हाँ, कौन इस कहानी का कहानीकार है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जी हाँ, चंद्रधर शर्मा गुलेरी हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred fifty two क्या बोला जा रहा है? निम्नांकित में कौन उसने कहा था शीर्षक कहानी का नायक है? जी हाँ, कौन है यहाँ पे नायक? तो right answer option number B हो जाएगा जी हाँ, लहना सिंह हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred fifty three क्या बोला जा रहा है? उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? जी हाँ, कौन से प्रकार की कहानी है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नहीं चरित्र प्रधान हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred fifty four क्या बोला जा रहा है? बालकृष्ण भट्ट ने किस पत्रिका का संपादन किया? जी हाँ, तो कौन सा पत्रिका था? तो right answer option number D बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ, हिंदी प्रदीप हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन फोर हंड्रेड फिफ्टी फाइव क्या बोला है? देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत है। जी हाँ, तो बातचीत क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जी हाँ, ललित निबंध हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड फिफ्टी सिक्स क्या बोला जा रहा है? ओ सदा नीरा के लेखक कौन है? जी हाँ, कौन ओ सदा नीरा के लेखक है? तो right answer option number D बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ, जगदीश चंद्र माथुर हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन 457 क्या बोला जा रहा है? वो सदानीरा किस नदी के नदी को निमित्त बनाकर लिखा गया है? जी हाँ, तो कौन सी नदी को निर्मित बनाकर लिखा गया है? तो right answer option number B correct हो जाएगा जी हाँ, गंडक नदी हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 458 क्या बोला जाए? देखिए राइट आंसर बताइए। अर्धनारीश्वर निबंध कब प्रकाशित हुआ? जी हाँ, कब प्रकाशित हुआ था? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा जी हाँ, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड फिफ्टी नाइन क्या बोला जा रहा है? दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? जी हाँ, तो कौन सी कृति पर मिला था? तो right answer option number B हो जाएगा जी हाँ, उर्वशी हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड सिक्सटी क्या बोला जा रहा है? रोज शीर्षक कहानी के कहानीकार कौन है? जी हाँ, इस कहानी के कहानीकार कौन है? तो right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन आगे हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड सिक्सटी वन क्या बोला जाए? देखिए राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। भगत सिंह ने कैसी मृत्यु को सुंदर कहा है? जी हाँ, तो कैसी मृत्यु को कहा है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा जी हाँ, देश सेवा के बदले दी गई फांसी को। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six four hundred sixty two क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। सिपाही की महाशीर्षक एकांकी का सबसे सशक्त पात्र कौन है? जी हाँ, तो कौन सबसे सशक्त पात्र है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? यानी ए हो जाएगा, बिस्नी हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question number four hundred sixty three क्या बोला जा रहा है? बिस्नी और मुन्नी को किसी किसकी प्रतीक्षा थी? जी हाँ, किसकी प्रतीक्षा थी? यहाँ पे right answer option number A हो जाएगा जी हाँ, मानक की चिट्ठी की। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर हंड्रेड सिक्सटी फोर क्या बोला जा रहा है? नामवर सिंह के गुरु कौन थे? जी हाँ, तो इसके गुरु कौन थे? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जी हाँ, हजारी प्रसाद द्विवेदी। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred sixty five क्या बोला जा रहा है? नामवर सिंह ने किस पत्रिका के संपादक रहे हैं? जी हाँ, कौन सी पत्रिका के रहे हैं? यहाँ पे right answer option number C हो जाएगा जी हाँ, आलोचना हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred sixty six क्या बोला जा रहा है? जूठन किस किनकी आत्मकथा है? जी हाँ, तो किनकी आत्मकथा है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ओम प्रकाश वाल्मीकि की। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred sixty seven क्या बोला जा रहा है? जूठन के हेड मास्टर का नाम क्या है? जी हाँ, क्या नाम है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, नहीं कालीराम हो जाएगा, कलीराम हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred sixty eight क्या बोला जा रहा है? हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है? जी हाँ कौन इसके लेखक है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जी हाँ मलयज हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन सिक्सटी नाइन क्या बोला जा रहा है? त्रिश शीर्षक कहानी के कहानीकार कौन है? जी हाँ कौन इसके कहानीकार है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जी हाँ उदय प्रकाश हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred seventy क्या बोला जाए, राइट आंसर बताइए। त्रिच है, जी हाँ तो त्रिच क्या है? Right answer option number C हो जाएगा, जी हाँ एक वैसेला और भयानक जंतु हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred seventy one क्या बोला जा रहा है? तुलसीदास कैसे कवि थे? जी हाँ तुलसीदास कैसे कवि थे? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं समन्वयवादी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन फोर हंड्रेड सेवेंटी टू। जी हाँ तो क्या बोला जा रहा है? कबहुक अम अवसर पाई यहाँ अब संबोधन किसके लिए है? जी हाँ यहाँ पे जो अब संबोधन है वो किसके लिए है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? यानी सी हो जाएगा, जी हाँ सीता के लिए। चलिए आप देख लेंगे next question, question number four hundred seventy three क्या बोला जा रहा है? भक्तमाल किसकी रचना है? जी हाँ तो भक्तमाल किसकी रचना है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जी हाँ नाभादास की रचना है। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred seventy four क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। भूषण किस काल के कवि है? जी हाँ कौन सी काल के कवि है भूषण? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ रीति काल हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे next question, question four hundred seventy five क्या बोला जा रहा है? सुगनी साहू परिवार किनसे संबंध था? जी हाँ किनसे संबंध था? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ जयशंकर प्रसाद से। अब देख लेंगे next question, question four hundred seventy six क्या बोला जा रहा है? यूरोप के लोगों में बात करने का हुनर है, यह किसने कहा है? जी हाँ किसने कहा है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ बालकृष्ण भट्ट ने कहा है। चलिए आप देख लीजिए next question, question four hundred seventy seven क्या बोला जा रहा है? सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता, यह किसने लिखा है? जी हाँ किसने लिखा है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ बालकृष्ण भट्ट ने लिखा है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन फोर हंड्रेड सेवेंटी एट क्या बोला जा रहा है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी की लिखी कौन सी कहानी नहीं है? जी हाँ तो कौन सी कहानी नहीं है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ त्रिच हो जाएगा। चलिए अब देख लीजिए next question, question four hundred seventy nine की हाँ तो क्या बोला जाए सेवेंटी नाइन में? राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा? कौन से रचनाकार बिहार से संबंधित नहीं है? जी हाँ तो कौन से संबंधित नहीं है? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ शमशेर बहादुर सिंह हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन फोर हंड्रेड एट्टी क्या बोला जा रहा है? करबक में कौन सी बात पाई जाती है? जी हाँ तो कौन सी बात पाई जाती है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाने, प्रेम की महिमा। चलिए आप देख लेंगे next question, question four hundred eighty one क्या बोला जा रहा है? नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ है। जी हाँ इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ भाग जाना हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर हंड्रेड एट्टी टू क्या बोला जाए? देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा करेक्ट होगा। नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है, जी हाँ क्या हो जाएगा इस मुहावरे का अर्थ? तो ऑप्शन नंबर बी यानी प्रिय होना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन फोर हंड्रेड एट्टी थ्री क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए।
कौन सा होगा? जगदीश का संधि विच्छेद है। जी हाँ, तो जगदीश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यानी जगत जो ईश बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 484 क्या बोला जा रहा है? रात का विलोम है। जी हाँ, तो रात का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number B हो जाएगा। जी हाँ, रात का दिन हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 485 क्या बोला जा रहा है? लोक का विशेषण बताए। जी हाँ, तो लोक का विशेषण क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, जी हाँ, लौकिक हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए next question, question 486 क्या बोला जा रहा है? पुरुष का विलोम है। जी हाँ, पुरुष का विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं पुरुष का स्त्री हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 487 क्या बोला जा रहा है? महोत्सव का संधि विच्छेद है। जी हाँ, तो महोत्सव का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे 87 में राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जी हाँ, महाजन उत्सव हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 488 क्या बोला जा रहा है? संतोष का संधि विच्छेद है। जी हाँ, संतोष का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number B हो जाएगा, नहीं समझोर तोष हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 489 क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। पानी का पर्यायवाची है। जी हाँ, पानी का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? Right answer option number C हो जाएगा, नहीं नीर हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 490 क्या बोला जा रहा है? बुराई में कौन सा समास है? जी हाँ, यानी बुराई में कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे राइट आंसर बताने हैं। बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी आई हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 491 क्या बोला जा रहा है? चक्रपाणि कौन समास है? जी हाँ, कौन सा समास है चक्रपाणि? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, बहुव्रीहि समास है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन 492 क्या बोला जा रहा है? दिग्गज किस संधि का उदाहरण है? जी हाँ, तो कौन सी संधि का उदाहरण है? तो यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, जी हाँ, व्यंजन संधि का। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 493 क्या बोला जा रहा है? रात दिन कौन समास है? जी हाँ, तो कौन सा समास है रात दिन? Right answer option number B correct हो जाएगा, जी हाँ, द्वंद्व समास है। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 494 क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। दूज का चांद होना मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number B हो जाएगा, जी हाँ, बहुत दिन पर दिखाई देना। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 495 क्या बोला जा रहा है? नया का विलोम है। जी हाँ, तो नया का विलोम क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे right answer option number A हो जाएगा, जी हाँ, नया का पुराना हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 496 क्या बोला जा रहा है? ग्राम का विशेषण बताया। जी हाँ, तो ग्राम का विशेषण क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी यानी तो ऑप्शन नंबर ए यानी ग्रामीण बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 497 क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। तल्लीन का संधि विच्छेद है। जी हाँ, तल्लीन का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? यहाँ पे right answer option number A बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, तत्जोड़ लीन हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 498 क्या बोला जा रहा है? चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द है। जी हाँ, तो चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? Right answer option number D correct हो जाएगा, जी हाँ, शशि हो जाएगा। चलिए आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 499 क्या बोला जा रहा है? राइट आंसर बताइए। गले मरना मुहावरा का अर्थ है। जी हाँ, तो इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, आरोप लगाना हो जाएगा। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन 500। जी हाँ, क्या बोला जा रहा है? कनक का अर्थ है। जी हाँ, तो कनक का अर्थ क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी सोना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
हज़ार प्रश्न को मिलने वाला सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव को। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं गूगल में।
तो गूगल में आने के बाद आप लोग को टाइप करना है, क्या टाइप करना है, B B P help dot com, जिस तरीके से मैं यहाँ पर टाइप किया हूँ, ठीक है, है ना, यहाँ B B P help dot com इस तरीके से आप लोग को टाइप करके सर्च कर देना है, ठीक है। तो सर्च करने के बाद अब देखिए यहाँ पर आप लोग को सारा सब्जेक्ट का पीडीएफ देखिए मैं एक बार बता दे रहा हूँ पूरी तरीके से दिखेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग कुछ भी जो है आगे करिएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हिस्ट्री है, ठीक है। तो हिस्ट्री के सामने में लिखा है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, यहाँ पर सब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो आप जहाँ पर भी क्लिक करेंगे वहाँ पर आप लोग को सारा कंटेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए अब मान लीजिए ऑब्जेक्टिव पढ़ना तो ऑब्जेक्टिव के सामने क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर अब हमारा क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो ऑब्जेक्टिव में क्लिक करेंगे, यानी हिंदी का है, उसका ज्योग्राफी का है, पोल साइंस का है, इंग्लिश का है, साइकोलॉजी का है, होम साइंस का है, सोशोलॉजी का है, उर्दू का है, उसके इकोनॉमिक्स का है, उसके बाद म्यूजिक का है। और यहाँ पर आप लोग ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं, यहाँ से ऑनलाइन टेस्ट पढ़ सकते हैं। नीचे आएंगे, यहाँ पर आप लोग चैप्टर वाइज पढ़ सकते हैं, तो जैसा मर्जी हो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर ऑल सब्जेक्ट का मॉडल पेपर भी देख सकते हैं, तो यहाँ पर जैसा मर्जी हो आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए मुझे क्या पढ़ना है, सोशोलॉजी पढ़ने है, या फिर यहाँ सोशोलॉजी है ना, तो सोशोलॉजी के सामने क्लिक करेंगे और यहाँ से आप लोग को ओपन कर देना है, ठीक है। जब आप ओपन कर लेंगे तो देखिए नीचे आएंगे तो 10 यानी मॉडल पेपर आप लोग को मिलता है, देखिए, और इकोनॉमिक्स का नीचे मिल जाएगा, उसके बाद म्यूजिक का मिल जाएगा, ठीक है। फिर आप लोग को यहाँ से बाहर हो जाना है। बाहर होने का अब यहाँ पर देखेंगे सोशोलॉजी का है, ये जो चीज़ पढ़ना है आप लोग यहाँ से पूरी तरीके से कंप्लीटली जो है एक सौ दस दस मॉडल पेपर करके सारा प्रश्न का, सारा मॉडल पेपर का पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर पढ़ करके आप अपनी तैयारी को इंप्रूव करिए, बढ़िया से पढ़िए। और यहाँ पर टेस्ट यहाँ पर देने के लिए बहुत ईजी इजीली तरीका है। सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करने के लिए बोल रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपका रिजल्ट यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा, यानी सब सब्जेक्ट, ठीक है। जो भी सब्जेक्ट है आप लोग क्लिक करके यहाँ पर हिस्ट्री का देना है तो हिस्ट्री का यहाँ पर जो भी देना है तो यहाँ पर आप लोग दे सकते हैं, ठीक है। जब आप दिया हुआ हो जाएगा तो इस तरह का अगर ऐड यहाँ पर अगर कुछ आएगा तो इस तरह करके क्लिक करके लाइक जरूर करिएगा। ऊपर में यहाँ पर अगर ओपन या बुक नाउ आएगा तो यहाँ पर क्लिक करके लाइक जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो इतने ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले।